Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 21st of March 2023. तो गाइस आज है तारीख 21 मार्च 2023 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है नायरोबी को, काफ़ी चर्चा में है, इसको अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2021 के प्रीवियस ईयर में पूछा गया था, और यहाँ पे हम लोग डेली बेसिस पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट मतलब क्या होता है? Option A, a representative government of a nation with the federal structure, या फिर option number B, a government whose head enjoys nominal powers, या फिर option number C, a government whose head enjoys real powers, या फिर option number D, a government limited by the terms of the constitution. तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों, जब हम लोग बात करते हैं कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की, तो दुनिया भर की कंट्रीज़ ने बहुत बुरा दौर देखा है कोविड नाइन्टीन के समय पर। इकोनॉमी वगैरह पूरी तरह से डाउन हो गई थी, उसके जो इम्पैक्ट हैं वो अभी तक यहाँ पर देखने पड़ रहे हैं दुनिया भर की इकोनॉमी के ऊपर में। अब हुआ ये था कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को लेकर कई सारी रिपोर्ट्स पब्लिश हुई कि आखिरकार ये बीमारी कैसे फैली है। कुछ रिपोर्ट्स ने बताया कि ये बीमारी चमगादड़ की वजह से फैली है, कुछ ने बताया पैंगोलिन की वजह से फैली है। लेकिन अभी दो दिन पहले ना बहुत सारी और रिपोर्ट्स पब्लिश होना स्टार्ट हो चुकी हैं, जहां पर बोला यह जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ना ही चमगादड़ ना ही पैंगोलिन, ये बल्कि एक दूसरे ही जानवर की वजह से फैला है। और वो जानवर आपको यहाँ पर पिक्चर में दिखाई पड़ रहा होगा। इस जानवर का नाम है रकून डॉग्स। क्या नाम है? Raccoon dogs. तो एक्सपर्ट्स ने यहाँ पर दावा किया है कि ये जो बीमारी है वो रकून डॉग्स के माध्यम से ही फैलती हुई नज़र आई है। आप देखोगे इसको लेकर ढेर सारे न्यूज़ आर्टिकल जो है वो पब्लिश हो रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पर, इवन कह सकते हो आप हिंदी, इंग्लिश सभी लैंग्वेज में इसमें यहाँ पर जो ये आर्टिकल्स है वो पब्लिश होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, raccoon dogs link to corona virus pandemic, what are these animals. तो यहीं से हम समझेंगे रकून डॉग्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जानेंगे, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन के लिए खासकर जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के लिए इंपॉर्टेंट भी हो जाता है ये।
दोस्तों जब मैं बात करता हूँ रकून डॉग्स की, तो एक यहीं पे चीज़ को क्लियर कर लेना, रकून अलग है और रकून डॉग्स अलग हैं, ये दो अलग अलग प्रकार के जानवर हैं। अच्छा, रकून क्या है फिर? रकून आपको इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा, इसकी जो पूंछ है उस पर आप ग्रे और ब्लैक कलर का दोनों का कॉम्बिनेशन भी देख सकते हो। ये क्या है? ये तो एक केवल रकून है, लेकिन रकून डॉग्स क्या होते हैं वो आपको इस प्रकार से इस वाले पिक्चर में दिखाई पड़ रहा होगा। अब जो रकून डॉग्स होते हैं ना, ये ना ही प्रॉपर रकून होता है और ना ही प्रॉपर डॉग्स होते हैं, जैसा आप देख पा रहे होंगे। इवन यहाँ पर बोला ही जाता है कि जो फॉक्स होता है ना, जो लोमड़ी होती है, उसी वाली कैटेगरी का ये जानवर नज़र आता है। अब दोस्तों रैकून डॉग्स को लेकर और भी कई सारी इन्फॉर्मेशन है, वो चीज़ें आपको ज़रूर से पता होनी चाहिए। देखो हाल ही में क्या हुआ था ना, चाइना का वुहान मार्केट काफ़ी चर्चा में था, क्योंकि चाइना के वुहान मार्केट से ही ये कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक निकल कर आया था और दुनिया भर में फैल गया था। क्योंकि उस वुहान मार्केट में कई सारे अलग अलग प्रकार के जानवरों वाले मार्केट हैं, कई सारे जानवरों को बेचा जाता है और चाइना के अंदर उन्हीं एनिमल्स का कंजम्पशन भी होता है। कभी यूट्यूब पर वीडियो देख लेना वुहान मार्केट की, कई सारी वीडियोज़ यहाँ पर अपलोडेड हैं। बट कोविड नाइन्टीन जैसी पूरी तरह से फैल चुका था, लॉकडाउन्स लग चुके थे, तो इस वुहान मार्केट को भी बंद कर दिया गया था कुछ समय के लिए। अब इसी मार्केट में बेसिकली यहाँ पर एक सी फूड मार्केट भी है जहाँ पे कई सारे जानवर बेचे जाते हैं। और जब ये पूरी तरह से बंद हो गया था ना, तो एक टीम गई थी कुछ डेटा को कलेक्ट करने के लिए कि देखते हैं आखिरकार यहाँ से क्या हुआ था, कैसे हुआ था, कैसे कोविड निकला का आया है, है ना। क्योंकि अभी तक हमारे पास में कोई प्रॉपर कंफर्मेशन पता नहीं चला है कि आखिरकार कोविड निकल कर कैसा है, कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है। और अभी भी यहाँ पर जो रैकून डॉग्स को लेकर इन्फॉर्मेशन है ना, वो भी यहाँ पर प्रॉपर कंफर्मेशन के साथ में नहीं बोली जा रही है। बस खाली यहाँ पर बोला जा रहा है कि हाँ, रैकून डॉग्स के साथ में कनेक्शन देखने को मिला है। क्योंकि जो डेटा कलेक्ट किया गया था उस डेटा में ना जो जेनेटिक डेटा मिला है वो कहीं ना कहीं रैकून डॉग्स का मिला है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो कहीं ना कहीं कोरोना वायरस में जो रैकून डॉग्स का जेनेटिक डेटा है उसका एक लिंक देखने को मिला है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। ठीक है, तो इसी वजह से यहाँ पर बोला जा रहा है कहीं ना कहीं कोरोना वायरस पेंडेमिक में रैकून डॉग्स का एक बहुत बड़ा लिंक हो सकता है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि उस मार्केट में रैकून डॉग्स भी बेचे जाते थे। तो इस वजह से यहाँ पर जब ये चीज़ पता चलती है ना, तो ये जो यहाँ पर अभी कुछ पाया गया है डेटा के अंदर में, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं कंफर्म होती हुई नज़र आती है। अब उसी वजह से आपको थोड़ा सा रैकून डॉग्स के बारे में पता होना चाहिए। देखो रैकून डॉग्स मैं आपको बता ही चुका हूँ, ना तो ये डॉग्स है और ना ही रैकून है, इन दोनों का ही एक छोटा सा कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। ये जो जानवर है ये कैनिड फैमिली को बिलोंग करते हैं। अब कैनिड फैमिली को बिलोंग करने के साथ साथ लोमड़ियों जैसे यहाँ पर दिखाई पड़ते हैं, यानी कि जो लोमड़ी होती है ना उससे काफ़ी ज़्यादा रिलेटेड ये जानवर देखने को मिलेंगे। तो ये एक कार्निवोरस मैमल है। कार्निवोरस मैमल मतलब जानवरों को खाना ज़्यादातर पसंद करता है, है ना। एक्सपर्ट्स का कहना यहाँ पर यह है कि रैकून डॉग्स में भी दो प्रजातियाँ होती हैं, दो अलग अलग प्रकार के रैकून डॉग्स पाए जाते हैं। एक यहाँ पर यह है, दूसरा यह है। इसका साइंटिफिक नेम है निक्टेरिशस प्रोक्योनॉइड्स। ये एक कॉमन रैकून है जो कि सबसे ज़्यादा पाया जाता है और ये स्पीशी वुहान मार्केट के अंदर भी बेची जाती थी, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। और दूसरे वाला जो यहाँ पर रैकून है उसका नाम है निक्टेरिशियस पी विवेरिनस। ये एक जापानीज़ रैकून डॉग है, एक चाइना में पाया जाता है, एक जापान में पाया जाता है। इस प्रकार से यहाँ पर ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। वैसे यहाँ पर इनको हम लोग पूरी तरह से कार्निवोरस भी नहीं बोल सकते, ये ओमनीवोरस हैं। ओमनीवोरस मतलब ये ना जो जानवर है, जानवर के साथ साथ प्लांट्स वगैरह भी खाना पसंद करते हैं ये वाले जानवर, ठीक है। सवाल यह है कि रैकून डॉग्स कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि कई सारे ऐसे सवाल बन जाते हैं। तो रैकून डॉग्स ओरिजिनली ना ईस्ट एशिया के अंदर पाए जाते हैं और वहाँ पर भी खासकर चाइना, उसके बाद में कोरिया, जापान, ये कुछ कंट्रीज़ हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा रैकून डॉग्स की संख्या पाई जाती है। और इन कंट्रीज़ में ना रैकून डॉग्स को तनुकी नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन बन सकता है तनुकी क्या है। और इन कंट्रीज़ के अलावा रैकून यूरोप के अंदर भी पाया जाता है। यूरोप के अंदर लगभग नाइनटीन ट्वेंटीज़ में यहाँ पे रकून्स को लेकर गया गया था, क्योंकि जो फर ट्रेडर्स होते हैं ना, जो फर का व्यापार करते हैं, क्योंकि रैकून डॉग जो है आपने देखा होगा इनके ऊपर भी काफ़ी सारा फर होता है, तो फर के जो व्यापारी हैं और वो बेसिकली यूरोप में लेकर गए थे इन रकून डॉग्स को। तो यूरोप के अंदर भी यहाँ पर ये रकून डॉग्स पाए जाते हैं। अब सवाल यहाँ पर यह है कि जो ये रकून डॉग्स है ना, ये वुहान में क्यों बेचा जाता था, वुहान में क्यों यहाँ पर इसको बेचते थे? देखो लंबे समय से बोला यह जा रहा है कि दसियों साल से और दशकों से कह सकते हो, बहुत सारे जो जानवर हैं वो वुहान मार्केट के अंदर बेचे जाते हैं और चाइना उनको कंज्यूम भी करता है। हर साल यहाँ पर मिलियंस ऑफ जो रकून्स हैं वो यहाँ पर चाइना के अंदर बेचे जाते हैं, लोग यहाँ पर इसको कंज्यूम करते हैं। इस वजह से चाइना को यहाँ पर बोला जाता है एक लीडिंग प्रोड्यूसर भी है रकून डॉग का। अब जब डिमांड इतनी ज़्यादा है तो उसका ट्रांसपोर्टेशन वगैरह भी होता है, इधर से उधर यहाँ पर भेजा जाता है रकून डॉग्स को। तो ये लोग करते क्या है ना, छोटे छोटे पिंजड़ों में, छोटे छोटे पिंजड़ों के अंदर में रकून डॉग्स को भर देते हैं, उसके साथ कोई और दूसरा दूसरा जानवर भी भर देते हैं। तो इससे यहाँ पर क्या होता है ना कि जो अलग अलग जानवर हैं, रैकून डॉग्स हैं, इनके बीच में यहाँ पे जो ब्रीडिंग होती है उससे बहुत सारी अलग अलग खतरनाक बीमारियाँ उत्पन्न होती हुई नज़र आती हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं एक कारण बताया जा रहा है कि पॉसिबिलिटी है ये हो सकता है, क्योंकि जब ट्रांसपोर्टेशन करते हो तो छोटे छोटे जालों के अंदर में, छोटे छोटे यहाँ पे पिंजड़ों के अंदर में इन डॉग्स को भर दिया जाता है, कुछ और जानवर को भर दिया जाता है, जिससे यहाँ पे कई सारी बीमारियाँ फैलने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। सवाल यह है कि रकून डॉग्स को इस बीमारी से क्यों लिंक किया जा रहा है, इसके पीछे का कोई ठोस चीज़ है क्या? अब उस ठोस चीज़ को समझते हैं। तो एनपीआर के थ्रू ना एक रिपोर्ट पब्लिश की गई थी और उस रिपोर्ट में बताया गया कि जो हम रैकून डॉग्स की बात कर रहे हैं, 2003 में ये पाया गया था कि जो रैकून डॉग्स है ना, ये कोरोना वायरस को कैरी कर सकता है। मतलब इस कोरोना वायरस का रिजर्वॉयर नहीं है, नेचुरल होस्ट नहीं है, लेकिन यहाँ पर कोरोना वायरस को कैरी कर सकता है, लेकर फैला सकता है। ऐसा 2003 में ऑलरेडी पाया गया था और बोला जा रहा था मतलब वही कोरोना वायरस जो कि कहीं ना कहीं अब की बार आज से दो साल पहले पूरी तरह से फैल चुका था। फिर उसके बाद और भी कई सारी स्टडीज़ हुई। 2022 की एक और स्टडी होती है चाइना के अंदर, जिसमें बताया गया कि जो ये रैकून डॉग्स है ना, इनमें लगभग मतलब इसके अंदर ये कैपेसिटी होती है कि लगभग 102 प्रकार के अलग अलग जो वायरस है वो फैला सकता है, ये कैरी कर सकता है।
तो आप इमेजिन करो यहाँ पर कितना खतरनाक हो सकता है यहाँ पर ये रैकून डॉग। अब जिस प्रकार से यहाँ पर चाइना मैनेज करता है तो इससे बहुत सारी बीमारियाँ फैलने के चांसेस हैं। इन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए एक कनेक्शन बताया जा रहा है कि रैकून डॉग्स का काफ़ी बड़ा कनेक्शन हो सकता है कोरोना वायरस में। फिर बाद में एक और स्टडी हुई 2022 के अंत में एक और स्टडी होती है, उसमें फिर से ये बताया गया कि जो रैकून डॉग्स हैं ना, ये स्पेसिफिकली चार अलग अलग प्रकार के कैनिन कोरोना वायरस को भी कैरी कर सकते हैं, यानी कि वही वायरस जो कि इंसानों के अंदर फैल जाता है। ठीक है, तो ये इसकी कैपेसिटी है। हालांकि ये नहीं बताया जाता, ये नेचुरल रिजर्वायर नहीं है। ठीक है, मतलब एक नेचुरल रिजर्वायर ये होता है कि उसी जानवर के अंदर वो वायरस पाए जाते हैं, जैसे कि चमगादड़, चमगादड़ के अंदर कई सारे वायरस ऑलरेडी पाए जाते हैं, बट यहाँ पर इस रैकून के अंदर वायरस पाए नहीं जाते, लेकिन ये क्षमता रखता है कि इन वायरस को कैरी करके फैला सके सभी जगह में। ठीक है, तो इन्हीं कनेक्शंस की वजह से यहाँ पर जो रैकून डॉग्स हैं, अभी यहाँ पर बताया जा रहा है कि इन्हीं की वजह से कोविड नाइन्टीन फैला था। देखते हैं आगे क्या होता है, रिपोर्ट्स को कंफर्म किया जाता है नहीं जा-, नहीं किया जाता है, बट अभी के समय पर लाखों आर्टिकल्स पब्लिश हो चुके हैं, जिस वजह से हमने यहाँ पर इसको डिस्कस किया। नेक्स्ट आर्टिकल पर आता है। अगला आर्टिकल आप GS paper number two international relation से लिंक कर पाओगे। यहाँ पर इंडिया और जापान के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। कल मैंने आपको क्या बताया था, कल भी हमारे पास में आर्टिकल आया था जहाँ पे मैंने आपको समझाया था कि इंडिया और जापान के बीच में यहाँ पर डिस्कशन होने वाला है। जापान के प्राइम मिनिस्टर कल आएंगे ऐसा मैंने बोला था, आ गए, बातचीत हो गई। अब उसके बाद यहाँ पर ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है। अब हमारे पास में एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आ चुकी है इंडिया जापान के रिलेशंस को लेकर, अब हम इसको डिस्कस कर सकते हैं। तो इस तरीके से आर्टिकल कवर करोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे। ऐसा नहीं हो सिर्फ रोजाना आर्टिकल आए ऊपर ऊपर से कवर कर लिया काम खत्म, नहीं, आपके पास में प्रॉपर नोट्स वगैरह भी तो होने चाहिए। तो वो चीज़ यहाँ पे मैनेज करने के लिए कभी कभी मैं आर्टिकल को आगे पीछे कर देता हूँ, ठीक है, तो उसके लिए परेशान ना हुआ करो। तो यहाँ पे जो जापानीज़ प्राइम मिनिस्टर हैं फुमियो किशिदा, वो आ चुके हैं इंडिया और पीएम के साथ में यहाँ पे उन्होंने काफ़ी सारे टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन किया है, जैसे यूक्रेन का इशू को लेकर यहाँ पे चर्चा की गई है, जी सेवन को लेकर चर्चा की गई है, जी ट्वेंटी को लेकर चर्चा की गई है। अच्छा, जी सेवन और जी ट्वेंटी को लेकर क्यों चर्चा की गई? क्योंकि जी सेवन कंट्रीज़ को अब की बार होस्ट कर रहा है जापान और जी ट्वेंटी कंट्रीज़ को अब की बार होस्ट कर रहा है इंडिया। तो इन दोनों ने मिलकर यहाँ पर G seven, G twenty, Ukraine issue, इन सब टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन किया है। और इससे भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पर उठा हुआ है, वो है इंडो पैसिफिक रीजन को फ्री और ओपन बनाना। इंडो पैसिफिक रीजन को और ज़्यादा सिक्योर बनाना, फ्री और ओपन बनाने के ऊपर अभी ये जो दोनों कंट्रीज़ हैं उन्होंने यहाँ पर डिस्कशन किया है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। और उसके बाद में मैं आपको बताऊँ, इधर एक मीटिंग चल रही है और दूसरी तरफ एक और मीटिंग चल रही है। दूसरी तरफ कहाँ पे मीटिंग चल रही है? जो चाइना के प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, वो पहुंच चुके हैं रशिया। रशिया के साथ में व्लादिमीर पुतिन के साथ में बैठकर डिस्कशन कर रहे हैं। वो चीज़ इस आर्टिकल में समझाई गई है, बट वो आपको नहीं पढ़नी है। फिर उसके बाद आर्टिकल में यहाँ पर एक बात और बताई गई है। जैसे मैंने बोला कि जी सेवन कंट्रीज़ जो है ना, अब इंडिया जी सेवन का हिस्सा तो है नहीं, जी ट्वेंटी का तो हिस्सा है, लेकिन यहाँ पर जी सेवन का हिस्सा भारत है नहीं। तो क्या हुआ, तो यहाँ पे क्या हुआ, जी सेवन कंट्रीज़ का एक बहुत बड़ी मीटिंग होने वाली है आने वाले समय में, हिरोशिमा में होने वाली है, यानी जापान के अंदर में होगी मई के महीने में, ठीक है।
तो अभी यहाँ पर फूमियो किशिदा जो है ना, वो इंडिया को भी इनवाइट कर चुके हैं, इंडिया को भी यहाँ पर एज अ गेस्ट बुला चुके हैं। एक स्पेशल इनवाइटी के तौर पर यहाँ पे बुलाया गया है भारत को, और भारत ने यहाँ पर इस इनवाइट को एक्सेप्ट भी कर लिया है। तो हम लोग भी यहाँ पर इस जी सेवन का जो ये मीटिंग होगा मई के महीने में, उसमें इंडिया को भी रिप्रेजेंट करेंगे। और इंडिया के साथ साथ और भी कई कंट्रीज़ को बुलाया गया है, वो भी यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। ठीक है, तो बस खाली यहाँ पर ये एक छोटी सी चीज़ थी, इसके अलावा यहाँ पर कुछ नहीं था कि इन इन टॉपिक्स के ऊपर थोड़ा बहुत डिस्कशन किया गया। लेकिन करना क्या है, अब एग्जामिनेशन के लिए पढ़ना है ना, तो आपको इंडिया और जापान के रिलेशंस पता होने चाहिए। कोई भी किताब उठाओगे स्टैटिक वाली, जहाँ पे आप इंटरनेशनल रिलेशंस कवर कर रहे होंगे, तो वहाँ पर यही पॉइंट्स मिलेंगे जो कि मैं अभी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। ठीक है, तो ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। सबसे पहले हम समझेंगे इंडिया जापान के रिलेशंस में एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट, वो यह है कि दोनों देशों को एक दूसरे की क्यों ज़रूरत है, और दोनों देश यहाँ पर अभी इन दोनों देशों के बीच में कुछ कॉमन चीज़ें नज़र आती हैं। वो कॉमन चीज़ें क्या हैं? सबसे पहले स्ट्रेटजी। हुआ क्या है ना, चाहे आप बात करो जापान की, चाहे बात करो यहाँ पर इंडिया की, दोनों ही देशों के जो रिलेशंस हैं वो चाइना के साथ में ख़राब हैं। चाइना के साथ में संबंध इन दोनों ही कंट्रीज़ के ज़्यादा अच्छे हैं नहीं, जिसकी वजह से चाइना को हम टैकल करना चाहते हैं। और जो खासकर इंडो पैसिफिक रीजन है ना, वहाँ पर जो चाइना का अग्रेशन है उसको रोकने का मकसद है, तो उसके लिए इंडिया और जापान साथ में मिलकर यहाँ पर काम करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि चलो हमें ये तो पता है कि हाँ चाइना के साथ में भारत के रिलेशंस ख़राब हैं बॉर्डर इश्यूज़ की वजह से, बार बार यहाँ पे चाइना बॉर्डर पर घुसने की कोशिश करता है, इस वजह से रिलेशंस ख़राब हैं। लेकिन ये बताओ जापान और चाइना के रिलेशंस क्यों ख़राब हैं? तो उसको समझने से पहले यहाँ पर जापान की लोकेशन देखो। ये हमारा वर्ल्ड मैप हुआ, यहाँ पे आपको जापान दिखाई पड़ेगा, ठीक है, ये जापान हो गया, और इधर यहाँ पर आपको ये इंडियन ओशन दिखाई पड़ रहा है, ये पैसिफिक ओशन दिखाई पड़ रहा है। तो पैसिफिक ओशन में यहाँ पर जो जापान है वो यहाँ पर स्थित है। तो जापान और चाइना दूर दूर लग रहे हैं, तो इनके रिलेशंस क्यों ख़राब है? इनके रिलेशंस बेसिकली एक आइलैंड की वजह से ख़राब हैं, क्योंकि चाइना और जापान के बीच में एक आइलैंड आता है, सेंकाकू आइलैंड। इस सेंकाकू आइलैंड को लेकर विवाद रहता है। चाइना क्लेम करता है ये मेरा आइलैंड है, जापान बोलता है ये मेरा आइलैंड है, ठीक है, तो इसको लेकर विवाद रहता है, जिसकी वजह से यहाँ पर इंडिया और जापान दोनों चाहते हैं कि हम इंडो पैसिफिक रीजन में, इंडो पैसिफिक रीजन कौन सा हो गया, इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन, यानी इस वाला रीजन, इस वाले रीजन की बात करते हैं कि इन दोनों देश जो है इनका मेजर मकसद यह है कि जो चाइना है ना, इसका जो अग्रेशन है वो बेसिकली इस पर्टिकुलर रीजन में रोका जा सके। तो पहली चीज़ तो आपको ये देखने को मिल जाएगी। दूसरा, यहाँ पर दोनों देशों का सिक्योरिटी को लेकर भी एक बहुत बड़ा कॉपरेशन है, यानी कि इंडिया और जापान दोनों के पास में ही एक बहुत बड़ा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन समझते हो ना, इसका मतलब यहाँ पर यह है कि कोई भी कंट्री, जैसे कि सपोज़ यहाँ पर, यहाँ पे सपोज़ एग्जांपल बता रहा हूँ, जैसे मान लो ये जापान है, तो जापान यहाँ पे समुद्र के बीचों बीच में स्थित है, तो समुद्र का जो आसपास का कुछ रीजन जो है ना, कुछ रीजन वो उसी जापान के कंट्रोल में आता है, उसी को हम लोग एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के नाम से जानते हैं। ठीक है, कुछ हिस्सा जो है समुद्र का वो उसी देश के कंट्रोल में आता है, वो हिस्सा वही देश रेगुलेट करता है, और ये हर एक ऐसे देश के साथ में है जो कि समुद्र के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है।
फिर उसके बाद वाला जो समुद्र होगा वो सब इंटरनेशनल वाटर कहलाता है, ठीक है। ऐसे यहाँ पर इंडिया के साथ में भी होता है। जैसे इंडिया का यहाँ पर निचला हिस्सा देखोगे तो यहाँ पर जो समुद्र है नीचे, कुछ हिस्सा यहाँ पर इंडिया की टेरिटरी में आता है, उसको हम लोग एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बोलते हैं, उस पर भारत का पूरी तरह से कंट्रोल है। उसके बाद यहाँ पर इंटरनेशनल वाटर्स जो हैं वो शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो इंडिया और जापान दोनों के पास में बड़े बड़े एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स आपको देखने को मिल जाएंगे। प्लस उसके बाद में यहाँ पे कह सकते हो ना, दोनों देशों को एक दूसरे का फ़ायदा भी होता है। जापान से हम कई सारी टेक्नोलॉजीज़ को ले लेते हैं और जापान को हम सपोर्ट प्रोवाइड करवाते हैं अलग अलग तरीके से, क्योंकि जापान का काफ़ी सारा व्यापार होता है, जापान काफ़ी सारा सामान मंगाता है और बेचता भी, एक्सपोर्ट भी करता है, इंपोर्ट भी करता है। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता कहाँ से है? तो यहाँ पे आपको जापान दिख रहा होगा, इस रास्ते से होता है, ठीक है। यहाँ पे जो अलग अलग स्ट्रेट्स हैं वहाँ से ये जो जहाज़ है वो गुजरता हुआ जाता है और इस प्रकार से यहाँ पर यहाँ से निकल कर इधर कहीं पर व्यापार करना है, यहाँ से कुछ सामान मंगाना है, तो इस प्रकार से ये वाला रास्ता जो है ये अपनाया जाता है। सवाल यह है तो इसमें हुआ क्या? इसमें यह है कि इंडियन ओशन जिस पे भारत का अच्छी तरीके से कंट्रोल है, पैसिफिक ओशन काफ़ी एरिया में यहाँ पर कंट्रोल है, तो यहाँ पे जो हमारी इंडियन नेवी है, हमारे कोस्ट गार्ड हैं, वो यहाँ पे जापान का जो भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है ना उसकी सुरक्षा करते रहते हैं, उसकी देखभाल करते रहते हैं, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। तो जापान के सामान की सुरक्षा भी हो जाती है, ये चीज़ आपको यहाँ पे नज़र आती है। तो यहाँ पर भी ना दोनों देश आपस में मिलकर कोऑपरेट कर रहे हैं और इकोनॉमी का मामला है ही। इकोनॉमी में आप देखोगे इंडिया जो है ना, इंडिया के पास में काफ़ी कुछ है जिसको लेकर बहुत सारे देश जो है अपनी दिलचस्पी दिखाते हैं, और जापान भी इंडिया में एक चीज़ को लेकर काफ़ी दिलचस्पी दिखाता है, वो है rare earth metals. Rare earth metals के भंडार भारत में कई सारे हैं। कुछ ऐसे मेटल्स जिससे बहुत सारे इंपॉर्टेंट सामानों को बनाया तो जाता है, लेकिन वो मेटल्स बहुत मुश्किल से पाए जाते हैं, किस कुछ ही कुछ देश में पाए जाते हैं। तो भारत के अंदर में कई सारे रेयर अर्थ मेटल्स पाए जाते हैं, बट जापान चाहता है कि हम उन रेयर मेटल रेयर अर्थ मेटल्स का प्रॉपर यूज़ कर सकें, है ना, उन मेटल्स का यूज़ करके अलग अलग प्रोडक्ट्स बना सके। तो जापान को वहाँ पे भी सपोर्ट प्रोवाइड करवाता है भारत। प्लस जापान आज के समय पर इंडिया के प्रति और ज़्यादा इंटरेस्टेड हो चुका है, अपने रिलेशंस को और ज़्यादा मजबूत कर रहा है। उसके पीछे का एक रीज़न ये भी है, अब इंडिया दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश बन चुका है। दूसरी तरफ यहाँ पर जापान के अंदर में आबादी लगातार ख़त्म होती जा रही है, लोग बूढ़े होते चले जा रहे हैं, है ना, वहाँ पे बच्चे पैदा नहीं हो रहे हैं, तो इस वजह से लोग यहाँ पर बूढ़े होते चले जा रहे हैं, जो भी लोग बचे हुए हैं। तो जापान में एजिंग ज़्यादा हो रही है, तो जापान यहाँ पर देख रहा है अभी भारत की तरफ। जापान चाहता है कि भारत से जो भी यहाँ पर वर्कफोर्स यानी भारत के जो लोग हैं वो वहाँ पर जाएँ और जापान की जो इकोनॉमी है उसको थोड़ा सा यहाँ पर रिवाइव कर सकें, ठीक है। तो इस प्रकार में यहाँ पर जो जापान का इंटरेस्ट है वो इंडिया के प्रति काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो ये मैंने आपको कुछ फैक्चुअल डेटा बताया है, ये ध्यान रखना। अब उसके बाद यहाँ पर कुछ और चीज़ें हैं, जैसे इंडिया जापान, अच्छा एक चीज़ और है, दोनों देश का मकसद और है। देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में आपने सुना होगा, यूनाइटेड नेशन की हमारी एक बॉडी है। अब इसके अंदर में टोटल पंद्रह मेंबर्स होते हैं, दस नॉन परमानेंट, पाँच परमानेंट, ठीक है। तो यहाँ पर ना दोनों ही देश यानी इंडिया और जापान दोनों का ही एक और मकसद है। क्या मकसद है कि अलग अलग टॉपिक्स के ऊपर चर्चा किया जाए, जैसे क्लाइमेट चेंज का इशू हो गया, या आतंकवाद से लड़ने का इशू हो गया, या कुछ बदलाव लाने हैं यूएनएससी के अंदर में, है ना। इस प्रकार के इशूज़ के ऊपर में ये दोनों ही देश आपस में मिलकर काम करते हैं।
ठीक है, क्लाइमेट चेंज हो गया, टेररिज्म हो गया, टेररिज्म को काउंटर करना हो गया, या यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर कुछ बदलाव करना। अच्छा, यूएनएससी के अंदर क्या बदलाव करना है? बदलाव ये करना है कि जो ये पांच परमानेंट मेंबर्स हैं ना, इन परमानेंट मेंबर्स को बढ़ाया जाए, इंडिया को भी परमानेंट मेंबर बनाया जाए, कुछ और देशों को भी परमानेंट मेंबर बनाया जाए। तो ये बेसिकली यहाँ पर इसको लेकर ये दोनों देश आपस में मिलकर काम करते हैं। अब उसके बाद में इंडिया और जापान के कुछ बायलैटरल रिलेशन है उसको थोड़ा डिस्कस करेंगे। इंडिया और जापान की हम लोग लोकेशन ऑलरेडी देख चुके हैं, तो वहाँ पर इसको कवर करने की आवश्यकता नहीं है। अब पहले हम दोनों देशों के इकोनॉमिक रिलेशंस को देखेंगे कि इकोनॉमी के मामले में कैसे दोनों वर्क करते हैं। तो इकोनॉमी के मामले में दोनों देशों ने मिलकर एक एग्रीमेंट साइन कर रखा है जिसको हम लोग बोलते हैं कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप अग्रीमेंट। ये बेसिकली एक प्रकार का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है जिसके माध्यम से दोनों ही देशों को व्यापार में काफ़ी फ़ायदा होता है। जो ये जब ये व्यापार करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, तो पहले जो अलग अलग ड्यूटीज़ या एक्स्ट्रा चार्जेस लगाया करते थे वो इस एग्रीमेंट के बाद में नहीं लगते हैं, जिससे व्यापार काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इंडिया और जापान के बीच में ये वाला जो अग्रीमेंट है वो एक अगस्त 2011 से लागू हो चुका है। फिर उसके बाद में दोनों देशों के बीच के व्यापार का डिस्कशन करते हैं तो इंडिया कहीं ना कहीं अठारहवां लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है जापान का, और जापान हमारा बारहवां लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। ये बेसिकली साल 2020 का डेटा है, क्योंकि एक्सटर्नल अफेयर का जो वेबसाइट है वहाँ पर आपको 2020 तक का ही डेटा अपडेटेड देखने को मिलेगा व्यापार के मामले में। ठीक है, फिर उसके बाद में बायलैटरल ट्रेड की बात करें तो काफ़ी सारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों ही देशों के बीच में होता है। कितने कितने रुपए का होता है, कितने कितने डॉलर्स का होता है, ये ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये चीज़ें पूछी जाती ही नहीं है। ठीक है, आगे आते हैं। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। हाँ, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। आप देखोगे साल 2000 से लेकर सन 2000 से लेकर अभी सन 2022 तक जो जापान का इन्वेस्टमेंट है इंडिया के प्रति वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। लगभग कह सकते हो कि इन लगभग बाईस तेईस सालों के अंदर में जो चाइना का निवेश है भारत के अंदर में वो 36.94 बिलियन यूएस डॉलर्स का पहुंच चुका है। तो जापान बहुत सारा जो एक तरीके से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो हमारे देश में कर चुका है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। ठीक है, फिर उसके बाद में बात आती है डिफेंस एंड सिक्योरिटी कोऑपरेशन की। ठीक है, ये हमने इकोनॉमी वाले रिलेशंस कवर कर लिए थे, अब डिफेंस की बात आती है। तो डिफेंस में आप देखोगे अगेन दोनों देशों का एक और बहुत बड़ा लिंक है। कैसे कि साल 2008 में दोनों देशों ने मिलकर joint declaration on security cooperation जो है ना वो किया हुआ था। और इवन आप देखोगे दोनों देशों के बीच में कई सारी मीटिंग्स होती हैं। डिफेंस वाली एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है टू प्लस टू वाली, वो मीटिंग भी यहाँ पर इन दोनों देशों के बीच में की जाती है। टू प्लस टू मीटिंग में कौन कौन होता है? डिफेंस मिनिस्टर और साथ ही साथ हमारे फाइनेंस मिनिस्टर, यानी दो मिनिस्टर इधर के हो गए, यानी जो फॉरेन मिनिस्टर होते हैं, खासकर फॉरेन फाइनेंस मिनिस्टर बोल दिया मैंने, सॉरी, फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर, ये दो व्यक्ति होते हैं। तो ये दोनों मिनिस्टर इंडिया के भी होंगे और जापान के भी होंगे और आपस में बैठकर यहाँ पर डिस्कशन करते हैं, खासकर डिफेंस सेक्टर को लेकर।
नवंबर 2019 में पहला टू प्लस टू मीटिंग हुआ था न्यू दिल्ली के अंदर में। उसके बाद हम लोग टू प्लस टू मीटिंग जापान के साथ में करते रहते हैं। जापान यहाँ पर साथ ही साथ में मालाबार एक्सरसाइज का परमानेंट मेंबर बन चुका है। आपको पता है मालाबार अभ्यास जो कि क्वाड कंट्रीज़ के बीच में होता है, क्वाड चार देशों का ग्रुप है, इंडिया, जापान, यूएस, ऑस्ट्रेलिया। तो उसमें भी यहाँ पर जापान इंडिया के साथ में आ चुका है मालाबार एक्सरसाइज के अंदर में। उसके साथ साथ 2018 से एक अभ्यास है जिसका नाम है धर्म गार्जियन। धर्म गार्जियन नाम का एक अभ्यास है जो कि इंडिया और जापान दोनों की मिलिट्री के बीच में होता है। इसको हम 2018 से करते हुए नजर आ रहे हैं। इवन अब की बार साल 2023 साल वाला जो है ना, ये अभी जिस साल में हम चल रहे हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि इस बार जनवरी 2023 के अंदर में एक और अभ्यास की स्टार्टिंग की गई है जिसका नाम है वीर गार्जियन। वीर गार्जियन नाम का जो एक अभ्यास है वो इंडिया और जापान के लगभग कह सकते हो एयरफोर्स के बीच में स्टार्ट किया गया है। ठीक है, साल 2023 में स्टार्ट हुआ है, तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये एक प्रकार का पहला फाइटर जेट अभ्यास है। ठीक है, आगे आते हैं। फिर उसके बाद में कई सारी मीटिंग्स होती रहती हैं दोनों देशों के बीच में, वो यहाँ पर काम की बात है नहीं। अब बात आती है दोनों देशों के सिविल न्यूक्लियर अग्रीमेंट के बारे में। तो सिविल न्यूक्लियर एग्रीमेंट आप देखोगे तो साल 2016 की बात है, नवंबर के महीने में इंडिया और जापान दोनों ने मिलकर एक डील साइन की थी न्यूक्लियर एनर्जी को लेकर। इस न्यूक्लियर एनर्जी के डील का मतलब क्या है? इस डील के माध्यम से जो जापान है ना, वो हमें nuclear reactor, nuclear fuel, technology, ये जो सारी टेक्नोलॉजीज है वो यहाँ पर इंडिया को देगा। ठीक है, तो ये आप कह सकते हो यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट नज़र आ जाता है। तो ये थे कंप्लीट इंडिया और जापान के रिलेशंस। इतने ही पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। एग्जामिनेशन में कहीं पर भी कुछ भी सवाल आता है आप आराम से उसको हैंडल कर सकोगे। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल पर आता है। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट वाले सेक्शन से लिंक कर पाओगे। तो यूनाइटेड नेशन का जो पैनल है उनकी साइड से स्टेटमेंट आया है। क्या स्टेटमेंट आया है कि जो क्लाइमेट चेंज है ना, इसको लेकर हमें तुरंत ही एक ना एक एक्शन लेना ज़रूरी है, नहीं तो फिर ये क्लाइमेट चेंज बहुत बड़ा डिजास्टर लेकर आ सकता है पूरे दुनिया भर में। ये बात यहाँ पर यूनाइटेड नेशन पैनल की साइड से बोली गई है। पहला क्वेश्चन ये है, सर क्लाइमेट चेंज होता क्या है? सभी को पता है, हमने कई बार पढ़ा हुआ है। क्लाइमेट चेंज का मतलब है कि लगातार टेम्परेचर का बढ़ना। जिस प्रकार से प्रदूषण बढ़ रहा है ना, उसकी वजह से जो हमारा टेम्परेचर है वो भी काफ़ी तेज़ बढ़ता हुआ जा रहा है, है ना। तो इसी को हम लोग यहाँ पर क्लाइमेट चेंज बोलते हैं। अब टेम्परेचर बढ़ने से क्या हुआ, गर्मी तो बढ़ रही है। देखो इससे काफ़ी सारे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ते हैं। कैसे? जैसे ये बोला गया कि अगर टेम्परेचर बढ़ेगा ना, तो सबसे पहली चीज़ जो भी यहाँ पे हमारे पोलार रीजन है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, यहाँ पे जो बर्फ़ है वो काफ़ी तेज़ी से पिघलेगी, हमारे ग्लेशियर्स पिघलेंगे। तो ग्लेशियर पिघलेंगे अगर, तो उससे होगा क्या कि जो पानी है वो सारा का सारा कहाँ पे इकट्ठा होगा, समुद्र में इकट्ठा होगा। तो समुद्र का, दुनिया भर का समुद्र का जो लेवल है वो बढ़ता चला जाएगा, ऊपर उठेगा।
उससे क्या होगा? उससे ये होगा जो आइलैंड कंट्रीज़ हैं, जो समुद्र के बीचों बीच स्थित काफ़ी सारे देश हैं, वो डूब जाएंगे। इवन यहाँ पर इंडिया का भी आप देख पाओगे एक बहुत बड़ा रीजन है जो कि हमारा कोस्टल एरिया कहलाता है, एक बहुत बड़ी बाउंड्री है जो कि हम लोग अपने समुद्र के साथ में शेयर करते हैं। वहाँ पर भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा क्योंकि समुद्र का स्तर जैसे जैसे बढ़ेगा वो अपने साथ में इन सारे एरियाज़ को डुबाता हुआ चले जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज के काफ़ी सारे नेगेटिव इम्पैक्ट्स आप कह सकते हो कि पड़ते हैं। तो इसको लेकर हमें तुरंत ही एक एक्शन लेना ज़रूरी है, ये बात यहाँ पर यूनाइटेड नेशन पैनल ने बोली है। और इवन यहाँ पर बोला है कि जो आईपीसीसी की रिपोर्ट है, अब ये आईपीसीसी क्या है, यह है intergovernmental panel on climate change. इन्होंने यहाँ पर मंडे में इस चीज़ के ऊपर बोल दिया था कि देखो यार, अगर आप एक्शन नहीं लेते हो तो आने वाला समय हमारे लिए, हमारे फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाला है। ये बात आईपीसीसी की साइड से भी मेंशन की गई है इसकी रिपोर्ट के अंदर में। तो सवाल यहाँ पर यह है कि इस आर्टिकल में पढ़ने लायक क्या था? कुछ नहीं था। आईपीसीसी नाम की एक जो बॉडी है ना, ये चर्चा में है, तो ये थोड़ा सा पढ़ने लायक है, ये ज़रूर से आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आईपीसीसी ने तो बोल दिया कि भैया टेम्परेचर आपको कम करना है, यानी कि पॉल्यूशन को थोड़ा कंट्रोल करके चलो, क्योंकि अभी तो बोल दिया, अब इसकी रिपोर्ट आएगी नहीं। 2030 तक यहाँ पे हालात और ज़्यादा बुरे हो जाएंगे। 2030 में अब इसकी आने वाले समय पर रिपोर्ट आएगी। कहोगे 2030 में क्यों रिपोर्ट आएगी? क्योंकि हर सात साल में इसकी रिपोर्ट पब्लिश होती है। तो क्या है ये ओवरऑल आईपीसीसी समझते हैं, क्योंकि इसको लेकर पहले कई सारे एग्जामिनेशन में सवाल बन चुका है। तो ये एक इंटरनेशनल बॉडी है जिसका काम है क्लाइमेट चेंज को लेकर वर्क करना। इस बॉडी को 1988 में बनाया गया था वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के माध्यम से। इसका मकसद है क्लाइमेट चेंज को लेकर, उसको रेग, उसको रेगुलेट करने को लेकर जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर जारी करना कि क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, फ्यूचर के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, इसका रिस्क क्या हो सकता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर ही बताने का काम करता है। उसके लिए आईपीसीसी अलग अलग रिपोर्ट्स को पब्लिश करता है, ठीक है। फिर उसके बाद में बोला गया जो इनकी रिपोर्ट आती है ना आईपीसीसी की, ये हर सात साल में आती है। हर सात साल में यहाँ पर अपनी रिपोर्ट पब्लिश करता है, बहुत डिटेल से बताता है कि आखिरकार अर्थ के क्लाइमेट की आज के समय में क्या है सिचुएशन, पिछले सात सालों में क्या बदल चुका है, वो सारा डिटेल्स ये प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। आईपीसीसी की अभी तक कई रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। जो पहली रिपोर्ट रिलीज़ हुई थी वो हुई थी 1990 में, और पांचवी रिपोर्ट आई थी 2014 के अंदर में, आप ऐसा कह सकते हो। अगर 2023 में भी अब रिपोर्ट आती है ना, तो इमेजिन करो सात साल बाद, फिर उसके बाद में 2030 में यहाँ पर वो रिपोर्ट आएगी आईपीसीसी की। ये जो असेसमेंट रिपोर्ट है ना, इस असेसमेंट रिपोर्ट के अंदर कई सारी डिटेलिंग्स यहाँ पर मेंशन की जाती है। इसमें अलग अलग तीन ग्रुप्स बनाए गए हैं इस रिपोर्ट के अंदर में। वो तीनों ग्रुप अलग अलग चीज़ों को लेकर बात करते हैं। जैसे वर्किंग ग्रुप वन ये डील करता है क्लाइमेट चेंज वाले मुद्दों से। वर्किंग ग्रुप टू ये बात करता है क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट क्या पड़ेगा, इसके क्या इशूज़ होंगे। फिर वर्किंग ग्रुप जो थ्री है ना, ये डील करता है एक्शंस को लेकर कि हमें क्या क्या एक्शंस लेने चाहिए, कैसे हम क्लाइमेट चेंज को रोक सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर ये पूरा आईपीसीसी का रिपोर्ट पब्लिश किया जाता है।
नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। बिजनेस पेज पर आपको दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे और दोनों के दोनों रेलिवेंट हैं। यहाँ पर तो खैर कुछ खास बात नहीं है, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, अभी समझेंगे क्या है, लेकिन उससे पहले एक आर्टिकल जो है ये काफ़ी रेलिवेंट है, इसके बारे में आपको ज़रूर से पता होना चाहिए। देखो, गोल्ड की स्मगलिंग के बारे में डिस्कशन किया गया है। जो सोना है ना, गोल्ड, हम कई सारा गोल्ड जो है इम्पोर्ट करते हैं, कई मतलब कई करोड़ों रुपए का गोल्ड जो है वो हमारे देश में इंपोर्ट किया जाता है। अब हो क्या रहा है, इंपोर्ट होने के साथ साथ जो स्मगलिंग है वो भी नज़र आती है। स्मगलिंग मतलब इलीगल तरीके से बहुत सारा सोना इंडिया के अंदर में लेकर आया जाता है। बोला यह गया कि साल 2022-23 यानी जो पिछला साल था ना, पिछले साल में गोल्ड की स्मगलिंग रिकॉर्ड तोड़ हुई है। मतलब साल 2022-23 में इतनी स्मगलिंग हुई है कि इससे पहले वाले चार सालों में भी स्मगलिंग इतनी नहीं हुई है। तो रिकॉर्ड तोड़ यहाँ पर अवैध तरीके से जो गोल्ड है वो यहाँ पर इंडिया में मंगाया गया है 2022-23 में, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। लगभग कितना, लगभग 4000 किलोग्राम के आसपास बोला जा रहा है। 4000 केजीज़ के आसपास जो गोल्ड है वो जब्त किया गया है। मतलब ये गोल्ड वो है जो जब्त किया गया है 4000 किलोग्राम के आसपास, जिसकी स्मगलिंग हो रही थी। और ना जाने अपने मिशन में कितने लोग सक्सेसफुल हो गए होंगे जिन्होंने सही से स्मगलिंग कर ली होगी। ये तो खैर वो डेटा बताया गया जितना पकड़ा गया है, 4000 किलोग्राम सोना तो यहाँ पर पकड़ा गया है स्मगलिंग होते हुए, स्मगल होते हुए उनको जब्त कर लिया गया है। और ये मैं आपको बता दूं, कोविड नाइन्टीन से पहले का जो समय था ना 2019-20 का, उसमें कोरोना नहीं था, तो उस समय पर भी इतनी स्मगलिंग नहीं हो रही थी। 2019-20 के कंपैरिजन में 2022-23 को देखोगे ना तो अब की बार 10% की बढ़ोतरी नज़र आई है स्मगलिंग में। तो साल ब साल जो ये स्मगलिंग है वो इंक्रीज़ होती हुई नज़र आ रही है गोल्ड की, ऐसा यहाँ पर बोला गया। तो कहोगे अब आर्टिकल पढ़ लिया, इसमें और क्या चीज़ है? देखो अब इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। ये तो मैंने आपको 2022-23 का बताया, अभी इससे पहले वाला साल 2021-22 का भी आपको पता होना चाहिए एक प्रॉपर डेटा। तो हम लोग थोड़ा स्मगलिंग के बारे में जानेंगे कि कैसे यहाँ पर जो गोल्ड है स्मगल हो रहा है और कितना गोल्ड स्मगल हो रहा है, इसको लेकर क्या क्या चीज़ आपको पढ़नी चाहिए वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर देखो, एक रिपोर्ट आई थी डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस की, जिसको हम लोग डीआरआई के नाम से जानते हैं। ये क्या होता है ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो इनकी स्मगलिंग की लेकर रिपोर्ट आती है। तो 2021-22 की है, जैसे 2022-23 की रिपोर्ट आई है ना, वैसे यहाँ पर 2021-22 की रिपोर्ट आई है। 2021-22 की जो रिपोर्ट है उसमें यह बोला गया था लगभग 833 जो केजी है ना गोल्ड का, वो यहाँ पर स्मगल किया गया है। तो 2021-22 में लगभग 500 करोड़ रुपए का सोना स्मगल किया गया था, जबकि अब की बार 2022-23 में जो ये स्मगलिंग है काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, 4000 किलोग्राम सोना पकड़ा गया है। सवाल यह है कि ये स्मगलिंग हो कहाँ से रही है? उससे पहले एक बात और जानो। उससे पहले यहाँ पर एक बात यह जाननी है कि लगभग आप कह सकते हो कि पिछले कुछ सालों में ना सोलह सत्रह हज़ार केस निकल कर आ चुके हैं स्मगलिंग के। खासकर एयरपोर्ट्स पर उन लोगों को पकड़ा गया जो कि यहाँ पर कई टन में जो सोना है उसको स्मगल कर रहे थे। इवन यहाँ पर बोला गया है लगभग पिछले पाँच सालों में ग्यारह टन के आसपास जो सोना है वो जब्त कर लिया गया है अलग अलग साढ़े सोलह हज़ार केसेस दौरान, क्योंकि साढ़े सोलह हज़ार केसेस यहाँ पर कह सकते हो कि दर्ज करवाए गए हैं स्मगलिंग के, और उन केसेस के दौरान यहाँ पर जो भी व्यक्ति स्मगलिंग कर रहा था, जो सोना वहाँ उसके उसके पास से जब्त किया गया, उस सोने की संख्या टनों में है, ग्यारह टन के आसपास सोना जब्त कर लिया गया है, ये बात यहाँ पे बताई गई। उसके बाद बात एक रिपोर्ट आती है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के अकॉर्डिंग अगर हम लोग बात करें तो जो स्मगलिंग है वो तेज़ी से इंक्रीज़ हो रही है और अभी यहाँ पर दो हज़ार बाईस से इसके अंदर बढ़ेगी, ऐसा इसने अनुमान लगाया था और बिल्कुल दो हज़ार बाईस से इसके अंदर में आपकी बार स्मगलिंग बढ़ती हुई नजर आई है। आप पिछले दस सालों में सबसे ज़्यादा स्मगलिंग हुई कहाँ पर है तो महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के अलावा तमिलनाडु में और केरला में। ये कुछ स्टेट्स है जहाँ पर सबसे ज़्यादा गोल्ड जो है वो अवैध तरीके से मंगाया गया है, यहीं पर सबसे ज़्यादा स्मगलिंग की गई है। सवाल यह है स्मगलिंग हो कहाँ से रही है, तो बोला यह जा रहा है कि एक नॉर्थ ईस्टर्न रास्ता है, वहाँ से यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्मगलिंग हो रही है। डीआरआई की जो रिपोर्ट आई है ना, उसके अकॉर्डिंग बोला गया है कि जितना भी सोना भारत में पकड़ा जा रहा है उसका सेवेंटी थ्री परसेंट जो सोना है ना वो या तो म्यांमार से आ रहा है या बांग्लादेश से आ रहा है। कहोगे म्यांमार बांग्लादेश से आ रहा है? हाँ बिल्कुल यहाँ से आ रहा है। अब म्यांमार बांग्लादेश कहाँ से इतना सोना बेच पाएंगे, इतना सोना जो ये पकड़ा जा रहा है, उसके पीछे का रीज़न यहाँ पर यह है कि म्यांमार और बांग्लादेश में भी सोना ना यहाँ से नहीं आ रहा है, म्यांमार में भी चाइना से आ रहा है। तो म्यांमार में जो स्मगलिंग हो रही है सोने की वो चाइना से हो रही है और फिर उसके बाद में म्यांमार से इंडिया में स्मगलिंग हो जा रही है। तो इस प्रकार की स्मगलिंग जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। सवाल यह है, यहाँ पर एक और चीज़ आती है कि भारत आखिरकार कितना सोना इंपोर्ट करता है, ये भी आपको पता होना चाहिए कि हम लोग कितना सोना इंपोर्ट करते हैं। तो उसके लिए देखो गोल्ड इंपोर्ट की जब बात करते हैं ना तो ऑब्वियस सी बात है सोना खरीदा है तो ढेर सारा पैसा भी जाएगा। तो दो हज़ार इक्कीस बाईस में लगभग भारत ने 3.44 लाख करोड़ रुपीस का जो सोना है वो इंपोर्ट किया था, जबकि दो हज़ार बीस इक्कीस में ये इंपोर्टिंग काफ़ी कम हो गई थी। बट अभी यहाँ पे बोला जा रहा है इस साल थोड़ा और ज़्यादा का इंपोर्ट किया होगा, वो साल के अंत में एक डेटा निकल कर आएगा जहाँ पे बताया जाएगा कि हाँ आखिरकार कितना हम लोगों ने इंपोर्ट किया है। ठीक है, अब वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया जो है दुनिया का एक सेकंड बिगेस्ट गोल्ड कंज्यूमर है, यानी कि दुनिया में दूसरे नंबर पर आने वाले सबसे बड़े कंज्यूमर हैं हम लोग गोल्ड के, और नंबर वन पर चाइना है। चाइना बहुत सारा गोल्ड इंपोर्ट करता है, उसके बाद सेकंड नंबर पर आ जाता है इंडिया। अब इंडिया जो सोना मंगाता है ना, तो हम प्योर सोना नहीं मंगाते हैं, हम मंगाते हैं क्या, doré bar. Doré bar doré bar basically यहाँ पर प्योर सोना नहीं होता है, ये सेमी प्योर एलॉय होता है, यानी कि थोड़ा प्योर होगा, थोड़ा यहाँ पर इसके अंदर बाकी वेस्ट होगा। तो उसको हम लोग यहाँ पे प्रॉपर रिफाइन वगैरह करके उसको प्योरीफाई करने के बाद में हम लोग सोना बनाते हैं। तो काफ़ी सारा जो डोर बार है वो हम लोग मंगाते हैं। तो डोर बार के अंदर में लगभग पचास से पचहत्तर परसेंट ही प्योर गोल्ड होता है, बाकी यहाँ पर वेस्ट होता है। ठीक है, तो डोर बार हम लोग यानी इंडिया सबसे ज़्यादा यूज़ करता है। पिछले पाँच सालों में इंडिया का जो गोल्ड बार डोर का, जो ये डोर बार हम लोग इंपोर्ट करते हैं ना, इसका जो अमाउंट है लगभग कह सकते हो तीस परसेंट से ये बढ़ता हुआ नजर आया है। तो डोर बार की इंपोर्टिंग इंडिया सबसे ज़्यादा कर रहा है आज के समय में। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल यहाँ पर ये इकोनॉमी के लिए एक छोटा सा आपको जो टर्म है वो सिखाएगा। बात की जा रही है करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में, दैट इज सी ए डी के बारे में। तो यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि देखो सी ए डी जो है ना, चाहे वो आप वो देखो, चाहे इंडिया की जीडीपी ग्रोथ देखो, तो इंडिया की इकोनॉमी वगैरह ज़्यादा अच्छी तरीके से ग्रो नहीं की है। इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है ना वो ज़्यादा बढ़िया ग्रो नहीं हुई है इस बार, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी हमारा जो सी डी सी ए डी है ना वो ज़्यादा बड़ा नहीं है, सी ए डी कम रहा है। सवाल यह है कि चलो इकोनॉमी ग्रो नहीं हुई, ये तो हम समझ गए कि हाँ इकोनॉमी जो है ना हमारी ग्रो नहीं हो रही आज के समय में, बट ये जो सी ए डी है ये क्या है जिसको लेकर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला है भले ही इकोनॉमी जो जीडीपी है वो थोड़ा सा स्लो डाउन हो चुकी है, लेकिन हमारे सी ए डी के ऊपर ज़्यादा असर पड़ा नहीं है। तो ये सी ए डी है current account deficit. Current account deficit का मतलब यहाँ पर यह है कि आपने आपने कितना खर्चा किया और कितना कमाया, ठीक है, आपकी कमाई कितनी है और खर्चा कितना है। पहले क्या होता था, इसके ऊपर एक बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता था, यानी खर्चे खर्चे ज़्यादा हो जाते थे, कमाई कम हो जाती थी। तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पर कह सकते हो एक बुरी कंडीशन है। और जब यहाँ पे हमारे खर्चे कम हो जाएंगे, कमाई बढ़ जाएगी, तो एक अच्छी कंडीशन है, ठीक है। तो ये करंट अकाउंट डेफिसिट यहाँ पर आप समझ सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। बाकी मैं आपको बता ही चुका हूँ, जब मैंने फर्स्ट वाला आर्टिकल कवर किया था ना, तभी बताया था कि जो रशियन सॉरी चाइनीज़ प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग, वो रशिया जा चुके हैं और इस प्रकार से यहाँ पर व्लादिमीर पुतिन के साथ में भी डिस्कशन कर रहे हैं। खासकर यूक्रेन वाला जो इशू है उसको लेकर अभी ये दोनों देश मिलकर बैठकर बातचीत कर रहे हैं। नाउ फाइनली दोस्तों आते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion पे। आज हमारे पास में तीन अच्छे इश्यूज़ हैं एडिटोरियल के जिसको हम लोग कवर करने वाले हैं और काफ़ी डिटेल से कवर करेंगे। जो सबसे पहला इशू होने वाला है वो हम लोग लाइव मिंट से लेकर कवर करेंगे, बाकी दोनों The Hindu के हम डिस्कस करेंगे। जो लाइव मिंट वाला आर्टिकल है थोड़ा सा रेलिवेंट है। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे हमारा जो ओशन है, जो हमारा समुद्र है, उसके प्रोटेक्शन को लेकर अभी रिसेंटली एक स्टेप उठाया गया है, उसको लेकर एक आर्टिकल लिखा गया है बहुत सुंदर सा। बट करना क्या है, बहुत अच्छे से चीज़ों को सुनना है, उसी के बेसिस पर मैं आपको एक मेंस का क्वेश्चन दूंगा, उस मेंस के क्वेश्चन को अटैम्प्ट भी करना है। तो मिंट का यहाँ पर एक एडिटोरियल है। ये एडिटोरियल बात करता है a treaty to protect the world's ocean will serve everyone well. तो ये जो ट्रीटी हुई है ना, यूएन हाई सीज ट्रीटी, याद आ रहा होगा, हमने पढ़ा भी था। तो अभी जो ट्रीटी की गई है, ये ट्रीटी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बेहतरीन साबित हो सकती है दुनिया भर के लिए। कैसे काम करेगी वो सारी चीज़ें समझाइए। लारा विलियम्स ने यहाँ पर इस पूरे के पूरे एडिटोरियल को लिखा है। चलो फिर डिस्कशन करते हैं। अब देखो दोस्तों, एडिटोरियल में एक चीज़ ये होती है कि आप राइटर के जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं उसको आप एग्जाम के लिए किस प्रकार से फ्रेम करके रख पाते हो, है ना। तो मेरा मकसद यहाँ पर यही होता है कि आर्टिकल्स के रिगार्डिंग आपको कुछ अच्छे पॉइंट्स में फ्रेम करके ऑलरेडी दे सकूँ। आपके पास में इतना टाइम नहीं, आप पढ़ो फिर उसके बाद में उसके बाद में अंडरलाइन करके कौन कौन से पॉइंट्स है वो निकाल लो, फिर उसके बाद में लिखो, भाई पूरा दिन निकल जाएगा Newspaper पढ़ने में। जो आपका काम एक घंटे में ख़त्म हो जाना चाहिए उसमें लग जाएंगे पाँच छः घंटे, काम ख़त्म। सब कुछ Newspaper ही तो नहीं है ना, आपको स्टैटिक डेटा भी कवर करना है ना, दोनों चीज़ें साथ में लेकर चलिए। हाँ, Newspaper आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बट आपको स्टैटिक डेटा भी कवर करना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है।
इसलिए मेरा कोशिश यही रहती है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो कंटेंट है वो लिखित में नोट्स की फॉर्म में प्रोवाइड करवा दूँ, ताकि आप इसको कॉपी पेस्ट जैसा भी यूज़ करना चाहो कर सको। ये पीडीएफ में आपको मिल जाता है, पीडीएफ टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो स्क्रीन पर नीचे देखना, आपको यहाँ पर सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो वर्ल्ड ओशन की हम लोग बात कर रहे हैं, दुनिया भर के समुद्रों की बात कर रहे हैं, इसकी सुरक्षा बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इस एडिटोरियल को लिखने के पीछे का कॉन्टेक्स्ट क्या है, इस एडिटोरियल को क्यों लिखा गया, इसके पीछे का रीज़न है क्योंकि हाल ही में यूनाइटेड नेशन के जो मेंबर्स हैं ना, उन्होंने यहाँ पर हाई सीज एक ट्रीटी की है। और इस ट्रीटी के दौरान क्या होगा, ये जो कंट्रीज़ हैं उनका मकसद ये होगा कि जो इंटरनेशनल वाटर्स होते हैं उसको यहाँ पे हम सुरक्षित कर सकें। इंटरनेशनल वाटर को सुरक्षा देने के बारे में चर्चा की जा रही है। अब ये क्या होता है इसको समझते हैं। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले पढ़ाया था ना कि कोई भी कंट्री है अगर वो समुद्र के साथ में बाउंड्री को शेयर कर रही है तो उस कुछ समुद्र का कुछ हिस्सा, लगभग 200 नॉटिकल माइल्स तक का जो हिस्सा होगा ना, वो हिस्सा यहाँ पर उस देश के टेरिटरी में आता है। लगभग कह सकते हो 370 किलोमीटर के आसपास का जो समुद्र होगा वो उसी देश के पास में होगा, उसी देश का कंट्रोल यहाँ पर उस समुद्र वाले हिस्से में होगा। लेकिन 370 किलोमीटर के बाहर उसके बाद का जो बाकी समुद्र होगा वो हमारा इंटरनेशनल वाटर कहलाता है, वो हमारा हाई सीज कहलाता है, उस पर कोई भी कंट्रोल है नहीं। और दुनिया भर में ऐसा कई सारा समुद्र जो बीचों बीच में है, है ना, जिसके ऊपर किसी का कंट्रोल है नहीं, वो प्रॉपर रेगुलेटेड नहीं है। तो वहाँ पे ना कोई भी किस प्रकार से अपना काम कर रहा है, कोई भी यहाँ पर अलग अलग प्रकार की यहाँ पर एक्टिविटीज़ कर रहा है, जिसके चक्कर में बहुत सारा जो कह सकते हो हमारा रिसोर्सेस है वो वेस्ट होता हुआ नज़र आ रहा है, बहुत सारा रिसोर्सेज ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है। दुनिया भर में जो मछलियाँ हैं वो पहले के मुकाबले काफ़ी कम हो चुकी हैं, है ना। तो इस वजह से जो ये इंटरनेशनल वाटर है ना, इसकी सुरक्षा करने के लिए ये हाई सीज ट्रीटी किया गया था, जिस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में है। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ये जो ट्रीटी है ना, ये क्या करेगा, ये कहीं ना कहीं जितने भी मेंबर्स होंगे इस ट्रीटी के अंदर में उनको कुछ जिम्मेदारी देगा कि आपको किस प्रकार से अपने इंटरनेशनल वाटर्स की सुरक्षा करनी है। अभी ट्रीटी यहाँ पर पूरी तरह से इंप्लीमेंट नहीं हुई है, बट इसकी चर्चा की गई है। ऐसा क्यों किया जा रहा है? इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जो ओशन है वो एक सबसे बड़ा कार्बन सिंक है। अब इसका मतलब जो हमारा समुद्र है ना, वो पोल्यूशन को एब्जॉर्ब करने में अपनी क्षमता रखता है। बहुत सारा पोल्यूशन, बहुत सारा कार्बन अपने आप में स्टोर करके रखता है। तो एक बहुत बेहतरीन चीज़ है। और अगर हमारे ओशन को ही नुकसान पहुंचेगा तो कहीं ना कहीं इससे एनवायरनमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा नुकसान होने लगेगा। जो हमारी कार्बन साइकिल है वो पूरी तरह से बिगड़ जाएगी, क्योंकि ओशन अभी कार्बन एब्जॉर्ब कर रहा है। कार्बन एब्जॉर्ब नहीं करेगा तो सारा का सारा कार्बन हमारे एनवायरनमेंट में घूमेगा, पॉल्यूशन और दुगने तिगुने तेज़ी से यहाँ पर इंक्रीज़ होता हुआ नजर आएगा, गर्मी और दुगनी तिगुनी चीज़ तरीके से इंक्रीज़ होती हुई नजर आएगी। तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया। फिर इसी वजह से राइटर ने यहाँ पर मेंशन किया है कि हमें ज़रूरत है अपने ओशंस को प्रोटेक्शन देने की, सुरक्षा करने की। अच्छा, पहली चीज़ ये बोलते हैं कि आखिरकार हमें ज़रूरत क्या है, क्यों बचाना है हमें अपने ओशन को। सबसे पहली चीज़ नंबर वन पॉइंट, क्योंकि हमारा जो ओशन है वो कई सारे लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड करवाता है, कई सारे लोगों को रोज़गार देने का काम करता है। ओशन एक इतना इंपॉर्टेंट जगह है, लगभग कह सकते हो तीन बिलियन जो लोग हैं ना वो इसी समुद्र के ऊपर डिपेंडेंट है, है ना। उनको अलग अलग तरीके से सिक्योरिटी मिल जाती है, ठीक है। कई सारे लोग यहाँ पर कह सकते हो कि सी फूड कंज्यूम भी करते हैं, उनको यहाँ पे जो ओशन है वो खाना भी दे रहा है, कई सारे लोग को यहाँ पर कमाई प्रोवाइड करवा रहा है। तो लगभग तीन बिलियन से ज़्यादा जो लोग हैं ना वो ओशन के ऊपर डिपेंडेंट हैं फूड के लिए, खाने के लिए, उसका इकोनॉमिक सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि उनको यहाँ पर ये एक ज़रिया मिलता है मछली पकड़ना, उसको यहाँ पर बेचना, उससे यहाँ पर उनकी ज़िंदगी चल रही है। तो इस प्रकार से इकोनॉमिक सिक्योरिटी और फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाने का काम करता है ओशन। कितने लोगों को? तीन बिलियन से ज़्यादा लोगों को। फिर उसके बाद में दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलता है मिटिगेट्स क्लाइमेट चेंज। अभी हमें ओशन को बचाने की इसलिए भी ज़रूरत है क्योंकि ये क्लाइमेट चेंज को कम करने में मदद करेगा। और अभी थोड़ी देर पहले हमने एक रिपोर्ट डिस्कस की थी जहाँ पे बोला जा रहा था क्लाइमेट चेंज कितना ज़्यादा खतरनाक साबित होता जा रहा है, है ना, ये डिस्कस किया था। तो क्लाइमेट चेंज एक ऐसी प्रॉब्लम है जहाँ पर टेम्परेचर इंक्रीज़ होता हुआ नज़र आता है। तो यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि जो ओशन है वो क्या करता है, हमारे क्लाइमेट चेंज को कम करने में मदद करेगा, टेम्परेचर को और ज़्यादा डाउन करने में मदद करेगा। क्योंकि इसका मकसद ये होता है कि बहुत सारा जो पोल्यूशन है, ग्रीन हाउस गैस है, कार्बन है, उसको ये अपने आप में एब्जॉर्ब कर लेता है, है ना। इससे क्या होगा, हीट ज़्यादा होगी नहीं। तो ये भी यहाँ पर कह सकते हो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है ओशन का। तो अगर हम ओशन को नुकसान पहुँचाते हैं तो कहीं ना कहीं ये जो कार्बन रिलीज़ करने इसकी जो कैपेसिटी है वो ख़त्म हो जाएगी, है ना। ग्रीन हाउस गैस को कैप्चर करने की जो कैपेसिटी है वो ख़त्म हो जाएगी। इससे क्या होगा, अगेन टेम्परेचर बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेगा। फिर तीसरा पॉइंट यहाँ पे राइटर बोलता है मेंटेनिंग कार्बन साइकिल। ओशन का एक और बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे किस चीज़ को लेकर, हमारी कार्बन साइकिल को मेंटेन करने का काम करता है। मैंने जैसा बोला ना कि बहुत सारा जो कार्बन है यहाँ पर ये एब्जॉर्ब करता है और ऑक्सीजन का प्रोडक्शन करने का भी काम करता है। फिर बात आती है दूसरा पॉइंट की, वो है इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। यानी ओशन का जो इंपॉर्टेंस है वो हमारी ग्लोबल इकोनॉमी के लिए, दुनिया भर की अर्थव्यवस्था के लिए भी काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि दुनिया भर को खाना प्रोवाइड करवाना हो या दूसरे रिसोर्सेज प्रोवाइड करवाना हो, काफ़ी सारे मिनरल्स यहाँ पे ओशन से निकाले जा रहे हैं। तो इसके तौर पर आप देखोगे तो दुनिया भर की इकोनॉमी, एक मेजर इकोनॉमी ओशन के ऊपर डिपेंडेंट है। इवन यूनाइटेड नेशंस के अकॉर्डिंग बोला गया है दुनिया भर की जो मछली वाली इंडस्ट्री है ना, फिश इंडस्ट्री, इस फिश इंडस्ट्री ने 50 मिलियन से ज़्यादा लोगों को नौकरियां दे रखी हैं। तो आप इमेजिन कर सकते हो कितने ज़्यादा लोग यहाँ पर अपने रोज़गार को लेकर इस ओशन के ऊपर डिपेंडेंट हैं। और केवल इतना ही नहीं, काफ़ी सारे लोग शिपिंग कर रहे हैं, टूरिज़्म के पर्सपेक्टिव से ओशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ किया जा रहा है। तो इस पर्सपेक्टिव से आप देख सकते हो ओशन का इंपॉर्टेंस हमारी ज़िंदगी में कितना ज़्यादा बड़ा है। तो इसी वजह से ओशन को बचाने की आवश्यकता है, वो राइटर ने मेंशन किया। लेकिन हम ओशन को बचा नहीं पा रहे हैं, ऐसा क्यों? क्या क्या चैलेंजेस, क्या क्या चुनौतियां देखने को मिल रही हैं ओशन को सुरक्षा देने में, वो यहाँ पर ही समझाते हैं। नंबर वन रीज़न क्या है, पहला कारण वो है आई यू यू. इसका मतलब है इलीगल अनरिपोर्टेड अनरेगुलर फिशिंग। यानी कि मछली तो देखो पकड़ी जा रही है क्योंकि मछली का जो सेवन है काफ़ी से लोग करते हैं, काफ़ी से लोग यहाँ पर इसको खाते भी हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि करंट समय में ओवर फिशिंग जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा होने लगी है। मछली पकड़ना ठीक है, लेकिन एक हद से ज़्यादा पकड़ना नुकसानदायक है।
तो वही चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई कि ओवर फिशिंग सबसे बड़ा खतरा बन चुका है दुनिया भर के ओशन के लिए। मछली पकड़ी जा रही है लेकिन एक हद से ज़्यादा पकड़ी जा रही है। लोग बड़े बड़े जाल का यूज़ करके, मतलब लोग एरिया ना तुरंत खाली करने की कोशिश करते हैं कि भाई ये एरिया खाली कर दिया, और ऐसा हो रहा है क्योंकि जो मछली है ना उसके जो ग्रुप्स होता है अलग अलग जगह पर वो पाए जाते हैं। कहीं पर किसी को ग्रुप मिला वो दो तीन दिनों के अंदर वो ग्रुप खाली कर देता है, फिर उसके बाद वो दूसरी जगह ढूंढता है कि भाई और कहाँ पर ग्रुप मिलेगा मछली का। तो ओवर फिशिंग ना बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिसके चक्कर में फिश स्टॉक हमारे ओशन के अंदर में काफ़ी कम हो चुका है, और जो कि कहीं ना कहीं यहाँ पर एक ख़तरनाक बात है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। फिर उसके बाद में बोला गया फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग बात करें तो 33% ग्लोबल फिश स्टॉक जो है ना ये ओवर फिश्ड है, यानी इतना सारा जो फिश है वो कहने की ओवर फिशिंग की गई है, पूरी तरह से एक्स्ट्रा यहाँ पर पकड़ा गया है और ऐसा ही यहाँ पर हो रहा है। तो ये कहीं ना कहीं हमारे लिए काम करने लायक नहीं है, कह सकते हो कि हमें कोई ये बेनिफिट प्रोवाइड करवाएगा नहीं, बट ये हमारे एनवायरनमेंट को ज़रूर नुकसान पहुँचाएगा। फिर उसके बाद में तीसरा जो चैलेंज यहाँ पे बताया जा रहा है वो है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज भी अपने आप में एक चैलेंज है। क्लाइमेट चेंज से क्या हो रहा है, जो ओशन का टेम्परेचर है, हमारे समुद्र का जो तापमान है ना वो बढ़ जाता है, और तापमान बढ़ने के बाद में ओशन एसिडिटी भी यहाँ पर इंक्रीज़ हो जाती है, जिसकी वजह से जो समुद्र के अंदर पाए जाने वाले जानवर हैं, कोरल रीफ्स हैं, ये कहीं ना कहीं बुरी तरह से इम्पैक्ट होते हुए नजर आते हैं। ठीक है, तो ये क्लाइमेट चेंज की वजह से भी यहाँ पे क्या हो रहा है, करंट समय पे हमारे ओशन को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँच रहा है। फिर तीसरा जो सबसे बड़ा चैलेंज है, मतलब अगला जो चैलेंज है जिसकी वजह से हम ओशन को सुरक्षा नहीं दे पा रहे हैं, वो है पोल्यूशन। पोल्यूशन एक बहुत बड़ा चैलेंज है। प्रदूषण में आप देखोगे ढेर सारा प्लास्टिक वेस्ट हो गया, या फिर कभी ऑयल स्पिल हो जाता है, जो तेल वगैरह है, जो जहाज़ है ना, जहाज़ से कई सारा तेल जो है वो गिरता रहता है। कभी कभी जहाज़ जो है टूट जाता है या कभी कभी जहाज़ डूब जाता है, तो जो तेल वाले जहाज़ होते हैं तो उससे भी यहाँ पर पूरी तरह से समुद्र में तेल फैल जाता है। तो कभी कभी ऑयल स्पिल हो गया है ना, या केमिकल्स वगैरह यहाँ पर इंडस्ट्रीज से रिलीज़ हो रहे हैं, वो सारा का सारा जो केमिकल है वो सब कुछ यहाँ पे ओशन में जा रहा है, और ओशन से बहुत सारा जो पानी है वो पॉल्यूट हो चुका है, और उससे जो मैरीन लाइफ है वो कहीं ना कहीं डैमेज हो चुकी है। यानी कि जो समुद्र के अंदर में बहुत सारे जानवर पाए जा रहे हैं, बहुत सारे पेड़ पौधे पाए जा रहे हैं, वो पूरी तरह से यहाँ पर ख़त्म होते चले जा रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। फिर अगला चैलेंज यहाँ पे बोला गया अनसस्टेनेबल टूरिज्म। समुद्र के लिए टूरिज्म काफ़ी बढ़ चुका है, लोग जो है घूमने जाते हैं, उनको यहाँ पर डाइविंग वगैरह करवाई जाती है। आपको आपने कई बार वीडियोज़ में देखा होगा, वो डाइविंग वगैरह करते हैं पानी के अंदर में, समुद्र के अंदर में, कोरल्स वगैरह देखने भी जाते हैं। बट हुआ क्या, टूरिज्म जैसे जैसे बढ़ रहा है ना, खासकर लोग बीच पर घूमने भी जाते हैं, है ना, उसके बाद में ओशन में एक तरीके से कोरल रीफ्स वगैरह देखने के लिए भी जाते हैं। अलग अलग जगह पर टूरिज्म अलग अलग तरीके से बढ़ चुका है। लेकिन जब लोग घूमने जा रहे हैं तो वहाँ पर बहुत सारा पोल्यूशन कर रहे हैं, जिसके चक्कर में कहीं ना कहीं यहाँ पर जो ओशंस हैं वो अपनी जो कैपेसिटीज़ हैं वो काफ़ी हद तक होते हुए चले जा रहे हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। इवन वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बोला गया है कि जो इंटरनेशनल टूरिस्ट है ना, ये लगभग 1.4 बिलियन के आसपास हो गए थे 2018 में। तो 2018 में 1.4 बिलियन के आसपास इंटरनेशनल टूरिस्ट पहुंच चुके थे, जो कि अलग अलग कोस्टल टूर को, कोस्टल एरियाज़ में पहुंचे हुए थे।
है ना, और ओशन वगैरह यहाँ पे घूमने वगैरह गए थे, मतलब टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से यहाँ पर ओशन वगैरह घूमने वगैरह गए वो, और वहाँ पे बहुत सारा पोल्यूशन किया और उस पोल्यूशन की वजह से कहीं ना कहीं ओशंस के ऊपर एक नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ा है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। फिर उसके बाद में एक और ख़तरनाक चीज़ है, वो है इन्वेजिव स्पीशीज़। काफ़ी बार क्या होता है ना कि कुछ ऐसे जानवर या फिर कुछ ऐसा पेड़ पौधा जो है जो कि एक एरिया में नहीं पाया जाता है, नहीं पाया जाता है, वो दूसरे एरिया में पाया जाता है, लेकिन वो जैसे तैसे उस एरिया में आ गया। अब आने के बाद में क्या करता है, वो कहीं ना कहीं उस लोकल वाले एरिया के जानवर हो गए या लोकल वाले एरिया के पेड़ पौधे हो गए, उसको बर्बाद करता चले जाता है, उसको निगलता हुआ चले जाता है। तो ऐसी कई बार इन्वेजिव स्पीशीज़ जो है ना वो ओशन के अंदर भी देखने को मिल जाती हैं। एक जगह से दूसरी जगह पर कोई आ, कह सकते हो कोई जानवर आ गया है ना, या फिर कह सकते हो कोई पेड़ पौधा आ गया, तो इससे यहाँ पर क्या होता है, कहीं ना कहीं दूसरे एरिया का जो वहाँ पे स्वभाव है वो काफ़ी ज़्यादा बिगड़ जाता है, ठीक है। तो ये भी चीज़ यहाँ पे नज़र आती है ओशंस के मामले में। तो ये जैसा मैं आपको समझा चुका हूँ, इन्वेजिव स्पीशी क्या होती है, एक दूसरी जगह की स्पीशी, एक दूसरी जगह की स्पीशी जो कि एक लोकल एरिया में नहीं पाई जाती, बट वो बाहर से आई थी स्पीशी, तो वो आई और उसने यहाँ पर लोकल एरिया में सारा का सारा काम बेकार कर दिया। तो ऐसे भी यहाँ पर काफ़ी सारी जगह पर ओशन में जगह जगह पर ऐसी इन्वेजिव स्पीशीज़ आ जाती हैं जिसके चक्कर में वहाँ का जो लोकल एरिया है वो पूरी तरह से डैमेज हो जाता है। फिर उसके बाद में एक और बहुत बड़ा चैलेंज है, वो है लैक ऑफ गवर्नेंस। देखो प्रॉपर कोई गवर्नेंस है ही नहीं। अब इसका मतलब क्या है, देखो प्रॉपर यहाँ पे ना बोला ये जा रहा है कि जैसे समुद्र के अंदर भी हम क्या कर सकते हैं, जैसे अगर हमें अपने जंगल बचाने हो तो उसके लिए हम क्या करते हैं, प्रोटेक्टेड एरियाज डिक्लेयर कर देते हैं, है ना, इको सेंसिटिव एरिया डिक्लेयर कर देते हैं। ऐसे समुद्र वाले रीजन में भी हमें मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज़ बना देने चाहिए। तो मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज़ अगर बन जाएंगे ना तो वहाँ पर आप मछली नहीं पकड़ सकते, कोई एक्टिविटीज़ नहीं कर सकते, कोई काम नहीं कर सकते, वहाँ कोई मिनरल्स वगैरह नहीं निकाल सकते। तो इस प्रकार से हमें बहुत सारे मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज़ को चाहिए होंगे, बट आज के समय पर ये एरियाज़ काफ़ी ज़्यादा कम हैं। तो इस वजह से यहाँ पे बोला गया कि हमारा जो गवर्नेंस सिस्टम है वही काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, ठीक है। और उसके पीछे का रीज़न ये भी है क्योंकि हमारे पास में ना जो इंटरनेशनल कॉपरेशन है उसकी काफ़ी ज़्यादा कमी है। हम लोग क्या कर रहे हैं, अलग अलग इंटरनेशनल लेवल पर इंटरनेशनल लेवल पर कोई कॉपरेशन कर नहीं पा रहे हैं, है ना। हम अपने हाई सीज़ को प्रोटेक्शन नहीं दे पा रहे हैं, दुनिया भर का जो ओशन है उसकी सुरक्षा नहीं कर पा रहे हैं। तो ये बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस हैं जो कि करंट समय पर हमें काफ़ी पीछे कर देते हैं, जिसकी वजह से हम अपने ओशंस को प्रोटेक्शन नहीं दे पा रहे हैं। फिर उसके बाद में बात आती है सजेशंस की। राइटर ये बोलते हैं कि हमें क्या क्या करना चाहिए अपने वर्ल्ड ओशंस को प्रोटेक्शन देने के लिए। तो उसके लिए पहला इन्होंने सुझाव दिया है कि आपको मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज़ एस्टेब्लिश करने होंगे, जैसे मैं आप ऑलरेडी बता चुका हूँ। जैसे हमारे जंगल होता है ना, वहाँ पे अगर हमें जंगलों को बचाना है, है ना, वहाँ पे पेड़ कटाई की पेड़ों की कटाई को रोकना है या दूसरी एक्टिविटीज़ को रोकना है, तो वहाँ पे क्या करते हैं हम उसको इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर देते हैं। ऐसी समुद्र में अगर हमें किसी एरिया को बचाना होगा, वहाँ पे फिशिंग को रोकना होगा या दूसरी एक्टिविटीज़ को रोकना होगा, तो हम क्या करेंगे, मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज़ यहाँ पर उसको डिक्लेयर कर देंगे। तो इस प्रकार के एरियाज़ ना हमें थोड़े इंक्रीज़ करने होंगे ताकि हम जगह जगह पर जो फिशिंग है उसको थोड़ा सा कंट्रोल कर पाएँ, उसको यहाँ पर थोड़ा सा थाम पाएँ।
दूसरा यहाँ पर सजेशन दिया है, आपको पोल्यूशन रोकना पड़ेगा। जो प्लास्टिक पोल्यूशन है इसको यहाँ पे कंट्रोल करना होगा, क्योंकि ये पोल्यूशन कहीं ना कहीं हमारे पूरे ओशन सिस्टम को डैमेज कर रहा है। और पोल्यूशन में आपको ध्यान रखना होगा बाकी सारे पोल्यूशंस यानी एयर पोल्यूशन और इन सब पोल्यूशंस के ऊपर भी कंट्रोल करना होगा, जिससे हम क्लाइमेट चेंज को थोड़ा सा कम कर पाएँ, यानी जो टेम्परेचर बढ़ रहा है इसको थोड़ा सा रेगुलेट कर पाएँ, कंट्रोल कर पाएँ। क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने की वजह से, तापमान बढ़ने की वजह से जो समुद्र के अंदर पाए जाने वाले जानवर हैं प्लस यहाँ पर दूसरे प्लांट्स हैं, उसके ऊपर मैंने बोला ना बुरा असर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। इसके चक्कर में भी यहाँ पर हमारी जो ओशन की क्षमताएँ वो पूरी तरह से ख़त्म होती हुई चली जा रही हैं। फिर उसके बाद में एक और सजेशन दिया है, वो है फिशिंग को रेगुलेट करना होगा। देखो मछली पकड़ी जा रही है, ठीक है, ये पूरी इंडस्ट्री चल रही है, फिशिंग इंडस्ट्री चल रही है, कई सारे लोगों को रोज़गार मिला हुआ है, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा कि आपको फिशिंग को रेगुलेट करके चलना पड़ेगा। कुछ ऐसी नीतियाँ, कुछ ऐसी पॉलिसीज़ लेकर आकर लागू करनी पड़ेंगी जो कि इन लोगों के सामने एक नियम रख दें कि भाई आप फिशिंग करो ठीक है, लेकिन इस लिमिट में करनी है, इस लिमिट से ज़्यादा नहीं करनी है। इससे क्या होगा, हम ओवर फिशिंग को रोक पाएंगे, क्योंकि हर चीज़ की एक लिमिट होती है। अब अगर उसे थोड़ा टाइम मिलेगा तो वो यहाँ पर बढ़ जाएगा धीरे धीरे, लेकिन अगर टाइम मिलने ही नहीं दे रहे हो, उसे टाइम ही नहीं दे पा रहे हो और एकदम से यहाँ पर ओवर फिशिंग हो जा रही है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये थोड़ा घातक साबित होगा, पूरी तरह से यहाँ पर मछलियाँ ख़त्म कर दी जाएंगी। ठीक है, तो जो कि अगेन हमारे नेचर के पूरे अगेंस्ट में चले जाएगा। फिर उसके बाद में इलीगल तरीके से जो यहाँ पर मछली पकड़ी जा रही है उसको भी यहाँ पर रोकना होगा। इलीगल तरीके से कई सारी अलग अलग प्रकार की बोट्स का इस्तेमाल किया जाता है, जहाँ पे बड़े बड़े जाल इस्तेमाल करे जाते हैं, है ना, यहाँ पे यानी कि ट्रॉलिंग वगैरह की जाती है। बड़े जाल बांधने के बाद में बोट्स के अंदर में उस बोट्स को आगे खींचा जाता है, जाल पीछे पीछे चलता है और वो जाल इतना ज़्यादा खुल जाता है कि बहुत सारी मछलियों को तो पकड़ता ही पकड़ता है, उसके साथ साथ कई सारे अन्य जानवर को भी पकड़ लेता है, कई सारे ऐसे टॉर्टोइस वगैरह पकड़ लेता है जो कि कहीं ना कहीं उनकी संख्या पहले से बहुत कम है। तो ये सारी चीज़ें कहाँ पर जा रही हैं? ये सारी चीज़ें नेचर के अगेंस्ट में जा रही हैं और नेचर के अगेंस्ट में जब चीज़ें जाती हैं तो नेचर पक्का जवाब देगा नहीं देगा? बिल्कुल देगा। नेचर भी यहाँ पर उसको पलट कर ज़रूर से जवाब देगा। ठीक है, तो वो यहाँ पर मेंशन किया गया। अब इसको कंट्रोल करने के लिए हमें थोड़ा सा इंटरनेशनल कोऑपरेशन भी इंक्रीज़ करना होगा, यानी कि जो हमारी सरकारें हैं उनको साथ में मिलकर काम करना होगा, इंटरनेशनल बॉडीज़ के साथ मिलकर काम करना होगा। जैसे अभी यूएन क्लॉज है, United Nation Convention on the Law of the Sea, है ना, समुद्र को लेकर जो भी कानून है वो यही बनाता है, है ना, इसको लेकर काम करना होगा, इसको कुछ नए नए रेगुलेशंस लेकर आने होंगे। तो हमारा प्राइवेट सेक्टर, सिविल सोसाइटी, ये सब मिलकर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं हमारे ओशन को प्रोटेक्शन देने में। तो ये बात यहाँ पर ओशन प्रोटेक्शन से संबंधित थी। तो ये था हमारा आज का कंप्लीट एडिटोरियल। थोड़ा सा ज़्यादा लंबा था लेकिन सब कुछ रेलिवेंट था, आपको एग्जामिनेशन के लिए पढ़ना है ना। और मैं आपको बता दूं UPSC पहले यहाँ पर इस टॉपिक को लेकर सवाल पूछ चुका है। और इवन साल 2022 के अंदर में आपको पता होगा United Nation Convention on the Law of the Sea UN clause के बारे में यहाँ पर पूछा गया था। यूएन क्लॉज को लेकर मैं आपको पहले बता चुका हूँ।
है ना। आपको मैंने एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बारे में पढ़ाया नहीं पढ़ाया है? पढ़ाया है ना। टेरिटोरियल सी के बारे में पढ़ाया नहीं पढ़ाया है, उसको लेकर एक क्वेश्चन था। यहाँ पर आपको तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और पूछा गया कि इन तीनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। जैसा पहला स्टेटमेंट यहाँ पर आप देख पाओगे बोलता है कि जो हमारा समुद्र है ना, उसका कुछ हिस्सा हमारे कंट्रीज़ के पास भी, मतलब कोई भी देश है उसके आसपास का समुद्र का हिस्सा उस देश के कंट्रोल में आता है, लेकिन उस देश का मान लो ये बेस लाइन है और यहाँ पे समुद्र स्टार्ट हो जाता है, यहाँ से जो बारह नॉटिकल माइल तक का हिस्सा होता है ना वो टेरिटोरियल वाटर कहलाता है। बिल्कुल सही बात है, बारह नॉटिकल माइल का हिस्सा वो टेरिटोरियल वाटर में आता है। मैं पिक्चर लाना भूल गया हूँ, मैं आपको पिक्चर दिखा देता, कल मैं आपको पिक्चर दिखा दूंगा, ठीक है। फिर दूसरा यहाँ पर स्टेटमेंट स्टेटमेंट यहाँ पर बोला गया है कि जो टेरिटोरियल सी होता है ना, यानी कि एक पर्टिकुलर कंट्री के आसपास का जो समुद्र है उस पर उसका कंट्रोल होता है। हाँ बिल्कुल, दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। और तीसरा स्टेटमेंट बोलता है कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है ना वो 200 नॉटिकल माइल तक का होता है। हाँ, 200 नॉटिकल माइल तक का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन देखने को मिलता है, जो कि बेस लाइन से स्टार्ट होता है। यानी ये कंट्री है, ये समुद्र स्टार्ट है, तो उसके बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल तक का जो रीजन होगा वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहलाएगा। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। तीन स्टेटमेंट दिए गए थे, पूछा गया था कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा वन टू वन थ्री, तो इसका डी सही उत्तर है, ठीक है। कल मैं आपको एक पिक्चर दिखाऊंगा, वैसे पिक्चर मैंने आपको पहले भी भेज रखा है, याद होगा टेलीग्राम पर, या फिर टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा, आप उस पिक्चर को देख लेना, ठीक है, जहाँ पे मैंने आपको एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बारे में पहले भी समझा रखा है। नेक्स्ट एडिटोरियल पर आता है। अगला एडिटोरियल बात करता है are foreign laws firm now allowed in India. यानी कि देखो, आज से दो दिन दिन पहले मैंने ये आर्टिकल डिस्कस किया था, इसमें कुछ ज़्यादा खास इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, बट दो तीन फैक्चुअल डेटा ज़रूर है जो कि आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। फॉरेन लॉज को लेकर बात किया गया है। देखो रिसेंटली ये बोला गया था, पहले मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। अभी हाल ही में हम लोगों ने क्या बोला है कि जो बाहर के विदेश की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके जो कैंपस है वो भारत में हम लोग कैंपस लगवाएंगे, भारत में उन कैंपस को एस्टेब्लिश किया जाएगा। अब उस कैंपस के साथ साथ यहाँ पर एक और चीज़ बोली जा रही है, वो काम तो अलग हो गया कि हाँ बाहर की यूनिवर्सिटीज़ इंडिया लेकर आ रहे हैं, उसके साथ साथ जो बाहर का फॉरेन लॉ सिस्टम है, बाहर के जो लॉयर्स हैं, बाहर के जो वकील हैं, वो भी इंडिया में प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसको लेकर रिसेंटली यहाँ पर कुछ कानून लेकर आया गया है। और ये कानून कौन लेकर आया है? ये बार काउंसिल ऑफ इंडिया लेकर आया है। बार काउंसिल ऑफ इंडिया क्या होता है वो भी आपको मैं समझाऊंगा। तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने विदेशी जितने भी यहाँ पर लॉयर्स हैं, जितने भी विदेशी यहाँ पर आपको वकील देखने को मिलेंगे या लॉ वाली कंपनियाँ हैं, उनसे यहाँ पे बोला गया है कि आप आके इंडिया में प्रैक्टिस कर सकते हो अपने लॉ की। ये बात किसने बोली है? बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने। बार काउंसिल ऑफ इंडिया क्या होती है? यह एक स्टैचुरी बॉडी है। स्टैचुरी बॉडी मतलब इसको एक एक्ट के माध्यम से बनाया गया है। कौन सा एक्ट है वो? एडवोकेट्स एक्ट 1961, इसके तहत यहाँ पर इसको बनाया गया। अच्छा, क्यों बनाया गया? क्योंकि इसका काम यह है, इंडिया में जितनी भी लीगल प्रैक्टिस यानी लॉ की प्रैक्टिस होती है या लॉ एजुकेशन जो भारत के अंदर करवाई जाती है, वो सारा रेगुलेट करने का काम बीसीआई करता है। यानी जो कॉलेजेस वगैरह हैं वहाँ पे आप एलएलबी वगैरह करते हो, लॉ कॉलेजेस हैं, उनका पूरी तरह से फ्रेमवर्क तैयार करना, रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आना, वो सारा का सारा बीसीआई का ही होता है।
बार काउंसिल ऑफ इंडिया का। इवन जब आप लोग एलएलबी कर लेते हो ना, काफ़ी से लोग करते होंगे, तो उसके बाद में उन्हें एक ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन भी यहाँ पर क्लियर करना पड़ता है, ठीक है, ताकि उसको यहाँ पर एक सर्टिफिकेशन मिल जाए प्रैक्टिस का, ताकि वो एडवोकेट पूरी तरह से तैयार हो जाए, है ना। उसके लिए यहाँ पर बार काउंसिल इस एग्जाम को कंडक्ट करवाता है या एग्जाम वगैरह भी क्लियर करना पड़ता है। तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया क्या है, आई होप गाइज आप यहाँ पर समझ चुके होंगे। अब क्या है, न्यूज़ क्या निकल कर आई है? न्यूज़ ये निकल कर आई है कि recently bar council of India ने एक नया रूल्स एंड रेगुलेशंस की घोषणा कर दी है। और वो नए नियम क्या है, पहले उसका नाम सुन लो। उसका नाम है registration and regulation of foreign lawyers and foreign law firms in India 2022। ठीक है, यानी कि बाहर के जितने भी वकील हैं, फॉरेन लॉयर्स हैं, फॉरेन लॉ फर्म्स हैं, वो इंडिया में आके प्रैक्टिस कर सकते हैं, इंडिया में आके थोड़ा वर्क कर सकते हैं। तो उसको लेकर यहाँ पर बेसिकली ये लॉज लेकर आए गए हैं। सवाल यह है कि ये नए लॉज क्या करेंगे। देखो, इस नए लॉज के अंदर में यहाँ पर बोला गया है कि जो फॉरेन लॉयर्स हैं, जैसे सिंपल सी बात है, फॉरेन लॉयर्स बाहर के यहाँ पर जितने भी वकील होंगे, लॉ फर्म्स होंगी, वो इंडिया आएंगी और इंडिया में प्रैक्टिस कर सकती हैं। लेकिन इंडिया में प्रैक्टिस करने से पहले उनको अपने आप को बीसीआई के साथ में रजिस्टर करवाना पड़ेगा, जैसे भारत के अंदर सिस्टम है। भारत में भी किसी को यहाँ पे अगर कानूनी तौर पर प्रैक्टिस करनी होती है ना, कानून सीखना होता है, तो उसके लिए यहाँ पे किसी लॉयर को यहाँ पे कानून सीखना है, प्रैक्टिस कर रहा है, तो उसके लिए बीसीआई में रजिस्टर करवाना पड़ता है। ऐसे यहाँ पर बाहर वाले लॉयर्स के लिए भी लागू कर रखा है, बाहर की लॉ फर्म्स को भी लागू कर रखा है कि आप पहले यहाँ पर बीसीआई के साथ में रजिस्टर करो, रजिस्टर करने के बाद में आप यहाँ पे इंडिया में प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, ये बात यहाँ पर बोली गई है। उसके बाद में जितने ही फॉरेन लॉयर्स हैं या फॉरेन लॉ फर्म्स हैं, इनको यहाँ पे ये तो परमिशन दे दी गई है, लेकिन उसके साथ साथ किसी कोर्ट के सामने अपीयर हो सके वो वाली परमिशन नहीं दी गई है। कोर्ट, ट्राइब्यूनल, स्टैचुरी या रेगुलेटरी अथॉरिटी में ये पहुँच जाएँ, ऐसी वाली परमिशन यहाँ पर नहीं दी गई है। आप बस खाली यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हो, बस खाली लॉज को यहाँ पर सीख सकते हो, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। ठीक है, थोड़ा बहुत काम कर सकते हैं, जैसे कॉर्पोरेट का कोई काम हो गया, जॉइंट वेंचर का काम हो गया, मर्जर का, एक्विजिशन का, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का कोई मैटर हो गए, तो वो वाले मैटर्स यहाँ पर ये देख सकते हैं। बट यहाँ पे कोर्ट वगैरह के मैटर ये फॉरेन लॉयर्स को नहीं दिए जाएंगे, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया है। वहाँ पे इनको परमिशन नहीं दी जाएगी। बड़े जो छोटे छोटे मैटर्स हैं, ये वाले मैटर्स यहाँ पर इनको ज़रूर से दिए जाएंगे। और इसके तहत यहाँ पर अगर इंडिया का कोई यहाँ पर लॉयर है वो बाहर प्रैक्टिस करना चाहे तो वो भी यहाँ पे कर सकता है, उसको भी यही सारी पावर्स मिलेंगी, यही सारी यहाँ पर काम वो भी करेगा, उसको भी यहाँ पे कोर्ट्स वगैरह के अंदर इतना प्रॉपर अलाउ नहीं किया जाएगा। तो ये बेसिकली यहाँ पर पूरा का पूरा सिस्टम है जो कि बीसीआई लेकर आया है। तो आपको प्रीलिम्स के लिए बीसीआई के बारे में ज़रूर से पता होना चाहिए, बीसीआई को लेकर आपसे एग्जामिनेशन में सवाल बन सकता है। तो ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स। अभी यहाँ पर एक और आर्टिकल है हमारा, उसको हम छोड़ेंगे नहीं, एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, एक सेकेंड रुक जाओ, वो ये है। ये आर्टिकल क्या बात करता है कि जो हमारे स्कॉलर्स हैं, एक्सपर्ट्स हैं, कहाँ के, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के, एससीओ से बिलोंग करने वाले जो भी स्कॉलर्स एक्सपर्ट्स हैं, एससीओ क्या है? एससीओ बेसिकली अलग अलग देशों का ग्रुप है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, अभी मैं आपको समझाऊंगा। तो इसके जितने भी एक्सपर्ट्स हैं, जितने भी निपुण लोग हैं, उन्होंने डिस्कस किया है कि कैसे हम लोग बुद्धिस्ट कल्चर को रिवाइव कर सकते हैं, बुद्धिस्ट कल्चर को वापस से उठा सकते हैं, क्योंकि पिछले कुछ समय में बुद्धिस्ट कल्चर कहीं ना कहीं डिक्लाइन पर नज़र आया है, ऐसा यहाँ पर आर्टिकल में मेंशन किया गया है। डिक्लाइन पर क्यों नज़र आया? क्योंकि देखो तिब्बत जो है ना वो बुद्धिज़्म के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, लेकिन तिब्बत को यहाँ पर चाइना ने कब्जा लिया पूरी तरह से, है ना। आपने दलाई लामा का ज़रूर से नाम सुना होगा। बुद्धिज़्म में एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी दलाई लामा, एक बहुत प्योर इंसान, प्योर सोल बिल्कुल। तो जो दलाई लामा है वो तिब्बत से बिलोंग करते हैं। अब हुआ क्या है कि आपकी बार वाले जो दलाई, जैसे करंट जो दलाई लामा है ना, वो अभी इंडिया में है, क्योंकि तिब्बत को यहाँ पर चाइना ने कब्जा लिया था, तो वो उन सबको यहाँ से तिब्बत छोड़कर निकलना पड़ा और तिब्बत छोड़कर आए इंडिया में, खासकर हिमाचल प्रदेश में धर्मशाला में जो है वो लंबे समय से रुके हुए हैं, ठीक है। जो बेसिकली चौदहवें दलाई लामा है करंट समय में बुद्धिज़्म में, ये चौदहवें दलाई लामा है। तो ये अभी ना क्या है, ये भारत में रह रहे हैं लंबे समय से, क्योंकि ये तिब्बत वाले रीजन को ये 1959 में छोड़कर निकल गए थे, क्योंकि उस समय पर चाइना ने तिब्बत को कब्जा लिया था। तो अब क्या बोला जा रहा है, बोला यह जा रहा है कि बुद्धिज़्म कहीं ना कहीं काफ़ी खतरे में आ चुका है। कैसे कि अभी आप देख पाओगे ये चौदहवें दलाई लामा, इस प्रकार से हमेशा एक ही दलाई लामा होता है। अब क्या होगा, यही दलाई लामा बताएंगे कि अगला दलाई लामा कौन होगा, कहाँ पर वो जन्म लेगा, यही दलाई लामा बताएंगे, ठीक है, कि अगला दलाई लामा कहाँ पे जन्म लेगा, कौन होगा, वो ये सारी इन्फॉर्मेशन यही देंगे चौदहवें वाले। लेकिन हुआ यहाँ पर ये चाइना बीच में आ चुका है, क्योंकि चाइना ने तिब्बत को कब्जा रखा है और तिब्बत में दलाई लामा जो है एक प्योर सोल है, सभी लोग यहाँ पर मानते हैं उनको। तो चाइना चाहता है कि अब दलाई लामा चाइना से बने, चाइना बनाएगा खुद। तो इस वजह से यहाँ पर पॉसिबिलिटी है आपकी बार दलाई लामा दो हो जाएं। तो वही बोला गया कि अभी तक इतिहास है, अभी तक जब कुछ नहीं हुआ तो सब कुछ पलटता जा रहा है। यहाँ का कल्चर, बुद्धिस्ट कल्चर कहीं ना कहीं यहाँ पर डिक्लाइन पर आ चुका है। चाइना की हरकतों की वजह से अब की बार दो दलाई लामा हो सकते हैं, ऐसा खुद जो हमारे करंट दलाई लामा है उन्होंने खुद ये बात बोली है कि चाइना की हरकतों की वजह से अब की बार दो दलाई लामा हो सकते हैं। क्योंकि देखो दलाई लामा बनने का हक अगला कौन बनेगा वो करंट वाले दलाई लामा ही बताते हैं। जैसे आज के समय में जो दलाई लामा है ना वही बताएंगे कि अगला दलाई लामा कौन होगा, कहाँ पैदा होगा। लेकिन चाइना चाहता है कि हम अपना बनाएं ताकि हम तिब्बत को और पूरी तरह से कंट्रोल कर पाएँ। लेकिन चाइना कह रहा है कि अब की बार हम बनाएंगे अपना दलाई लामा। तो इनका कहना यह है कि देखो ये कल्चर, बुद्धिस्ट कल्चर आज के समय में इतना ज़्यादा अफेक्ट हो चुका है कि यहाँ पर अब की बार हो सकता है दो दलाई लामा हो जाए। चाइना अपना बनाए, लेकिन हमें तो बनाना ही है, लेकिन हो सकता है चाइना भी अपना बना दे। तो कहने के बुद्धिस्ट कल्चर को रिवाइव करने के लिए जो एससीओ कंट्रीज़ है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो एक्सपर्ट्स हैं वो यहाँ पर कई सारे तरीके जो है वो डिस्कस कर रहे हैं और आगे भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। फिर यहाँ पे बोला गया कि इंडिया भी यहाँ पर वर्ल्ड बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस होने वाला है, उसको होस्ट करेगा। आने वाले कुछ महीनों में एक बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस होने वाला है बुद्धिज़्म को लेकर, जहाँ पे बुद्धिज़्म की चर्चा की जाएगी, ठीक है। तो उसको यहाँ पर भारत होस्ट करने वाला है।
और अभी जो ये हम बात कर रहे हैं, ये क्या हुआ था, एक बुद्धिस्ट हेरिटेज करके यहाँ पे ना एक इवेंट हुआ था, एक कॉन्फ्रेंस हुआ था पिछले साल, सॉरी पिछले सप्ताह, ठीक है। तो उस कॉन्फ्रेंस को भी भारत ने यहाँ पर होस्ट किया था और वो S C O Shanghai cooperation organisation के अंडर में पूरा कॉन्फ्रेंस रखा गया था। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने यहाँ पर पार्टिसिपेट भी किया था, तो भारत ने होस्ट किया था, तभी यहाँ पर ये डिस्कशन किया गया, उसी वजह से ये चर्चा में है। अब सवाल यह है कि सर ये एस सी ओ यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है क्या, ज़रा इसको ही बता दो। देखो, ये एक परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि कई सारे जो देश इसके मेंबर्स हैं वो आपस में उनकी सरकारें मिलकर वर्क करती हैं। अब है क्या, इस बॉडी को वैसे 2001 में बनाया गया था, है ना, ध्यान रखना 2001 में यहाँ पर इस बॉडी को बनाया गया था। बाकी ये वर्किंग में आई है 2003 से, 2003 से यहाँ पर बॉडी काम कर रही है। 2001 से पहले देखो, 2001 में हम इसको एस सी ओ के नाम से जानते थे, लेकिन 2001 से पहले इसको शंघाई फाइव के नाम से जाना जाया करता था। शंघाई फाइव यानी कि इसमें पांच कंट्रीज़ हुआ करती थी, Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, इन पांच कंट्रीज़ का ये पूरा का पूरा ग्रुप हुआ करता था। बाद में क्या होता है कि इसके अंदर 2001 में यानी कि साल 2001 में ना बोला गया कि हम उज़्बेकिस्तान को और जोड़ेंगे। अब उज़्बेकिस्तान को यहाँ पर 2001 में जोड़ लिया गया इसमें, तो ये शंघाई फाइव पहले नाम था, अब इसमें छः हो गए, तो नाम तो बदलना पड़ेगा, तो नाम बदलकर तब से इसका शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन कर दिया गया। फिर 2001 के बाद 2017 में भारत और पाकिस्तान दोनों ही यहाँ पर एक साथ इस शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स बन गए थे। तो आज इंडिया और जो पाकिस्तान है दोनों यहाँ पर इसके मेंबर्स हैं। फिर बात की जाती है ईरान को भी मेंबर बनाया जाएगा। 17 सितंबर 2021 में अनाउंस किया गया था कि जो ईरान है वो भी यहाँ पर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का फुल मेंबर होगा। इसका मेजर मकसद क्या है? इसका मेजर मकसद है ये जो देश हैं जितने भी, वो आपस में मिलकर वर्क कर सकें, आपस में मिलकर अलग अलग मामलों में कोऑपरेट कर सकें, पॉलिटिक्स में, व्यापार में, रिसर्च में, टेक्नोलॉजी में, एनवायरनमेंट में, टूरिज़्म में, ट्रांसपोर्टेशन में, हर चीज़ में आपस में मिलकर कोऑपरेट कर सकें, शांति को बना सकें अपने इस पर्टिकुलर रीजन में। यह इनका एक मेजर मकसद है। तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में टोटल कितने मेंबर्स हैं? तो वो ये सारे मेंबर्स आपको नजर आएंगे। Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan, Iran, ये सारे यहाँ पर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स हैं, ये ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। और इसमें कई सारे मेंबर्स होते हैं, कई सारे हेड होते हैं, वो यहाँ पर समझाया गया है, उसको आपको इतनी ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता है नहीं, बस खाली जो पढ़ना है वो ये पढ़ लेना। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो सेक्रेटेरिएट है, जो मेन हेडक्वार्टर है, वो आपको बीजिंग में देखने को मिलेगा। और इसकी अपने आप में कुछ ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, रशियन और चाइनीज़, यहाँ पर ये दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस का यहाँ पर यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये था आज का हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन। अब आप कहोगे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में इतना डिटेल से क्यों बताया? क्योंकि यहाँ पर इसको लेकर UPSC पहले सवाल पूछ चुका है। यहाँ पर आप लोग ये क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, ठीक है। क्वेश्चन ये था, अब की बार का लेटेस्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपको तीन अलग अलग बॉडीज़ के नाम दिए गए हैं, A I I B, missile technology control regime, Shanghai cooperation organisation. पूछा गया इंडिया इसमें से किस किस का मेंबर है, ठीक है। तो थर्ड वाला आप देख पाओगे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, भारत इसका मेंबर है।
ठीक है, तो भारत का मेंबर है, वैसे यहाँ पर तीनों का मेंबर्स है, तो इस वजह से डी आपका जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो ये था आज का हमारा डिस्कशन। नाउ फटाफट हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे अपने इस पूरे सेशन को एंड करते हैं। एक सेकेंड रुक जाओ। तो आज का हमारा प्रीलिम्स का क्वेश्चन क्या था वो आपको स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा होगा नीचे। 2021 में ये पूछा गया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट मतलब क्या होता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, एक ऐसी गवर्नमेंट जिसके ऊपर कुछ लिमिटेशंस हो हमारे संविधान की। तो government limited by the terms of the constitution. ठीक है, गवर्नमेंट के पास में पावर भी संविधान से मिलती है और उनको यहाँ पर सीमित भी संविधान ही रखता है। ठीक है ना, ये आपको पता है। तो वही हमारी क्या कहलाती है, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट कहलाती है। यानी कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट ही पावर दे रही है और वही उन पावर्स को लिमिट करके रख रही है, वही पावर्स को सीमित करके रख रही है, है ना, वही यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट कहलाती है। इसको ध्यान रखना। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।